अब हाँ, हम लोग ग्रुप 2 का सिलेबस स्टार्ट कर रहे हैं। डन? नहीं पता था तेरे को? नहीं, ठीक है, वो करेंगे। ग्रुप 2 का सिलेबस स्टार्ट कर रहे हैं, बातचीत बंद कर। ग्रुप 2 का जो सब्जेक्ट का नाम है आपका, देखिए सब्जेक्ट का नाम क्या है, एडवांस अकाउंटिंग। बट एडवांस जैसा कुछ है नहीं, कुछ है नहीं इसमें। और ये ग्रुप 1 से कंपैरेटिवली बहुत ज्यादा इजी है, कंपैरेटिवली ग्रुप 1 से बहुत ज्यादा इजी है। ग्रुप 1 में हमने चैप्टर्स कवर किए like single entry, cash flow statement, chapters cover किए लाइक डिपार्टमेंट ब्रांच, जो बहुत ही लॉजिकल एंड बहुत ही अकाउंटिंग, क्या बोलूं, सॉलिड बेस वाले चैप्टर थे। ग्रुप 2 में अकाउंटिंग सॉलिड बेस वाला चैप्टर एक ठो भी नहीं है, मतलब जिसमें तुमको करके ये लगे कि हम अकाउंटिंग वाइज कुछ सीखे हैं, ग्रुप 2 में ऐसा चैप्टर है ही नहीं। तो ग्रुप 2 हम लोग जो स्टार्ट कर रहे हैं ना, ग्रुप 2 का syllabus is comparatively much more smaller and much more easier than group 1। अगर आप कंटेंट देखोगे तो ये जो दरिद्र जैसा कंटेंट देखिए आप थोड़ा सा, ये देखिए इतना सा कंटेंट, अरे वो है, वो छोड़ो ना यार, वो तो सिंपल है। एएस ग्रुप 2 का एएस का बाद में बात करेंगे, वो डराएंगे बाद में, पहले तुमको थोड़ा सा सिंपल सिंपल बात करें। कितना चैप्टर्स दिख रहा है आपको? 8 चैप्टर्स है। 8 चैप्टर्स के अंदर दीदी हो गया, 8 चैप्टर्स में शेयर कैपिटल वाले चैप्टर में there are 2 chapters या 2 पोर्शंस टू बी कवर्ड, तो टोटल बोले तो 9 चैप्टर्स मेरे को तुमको पढ़ाना है। जबकि ग्रुप 1 में कंपैरेटिवली हम लोग 13-14 चैप्टर्स पढ़े होंगे, ग्रुप 2 में वो आ गया 9 चैप्टर। इसमें भी मैक्सिमम चैप्टर्स जो है ना वो थोड़ा लर्निंग स्टफ टाइप का है या मतलब लीगल टाइप का चैप्टर है जिसका तुमको लॉ बैकग्राउंड पता होना चाहिए, तुमको यहां पे सिर्फ एप्लीकेशन करना है। कुछ कुछ चैप्टर तो ऐसे हैं जिसमें फॉर्मेट बेस्ड पूरा चैप्टर है, तुमको सिर्फ फॉर्मेट याद होना चाहिए, एग्जाम में सारे आंसर हो जाएंगे। जैसे ये बैंकिंग कंपनी का चैप्टर है ना, पूरा फॉर्मेट बेस्ड चैप्टर है। एनबीएफसी का चैप्टर है, पूरा प्रोविजन का रेट बेस्ड चैप्टर है, तुमको सिर्फ रेट याद करना है एज पर एक्ट्स, आपको अपने आप आपका कोई भी क्वेश्चन आंसर हो जाएगा। तो ये जो सब्जेक्ट है comparatively it is much more easier and shorter than the group 1 syllabus. 3 chapter बहुत कंसेप्चुअल है, मैं पहले ही स्टार मार्क करा रहा हूं फर्स्ट डे, जिसको करते समय बहुत ज्यादा ध्यान और मेहनत से काम करना है। पहला चैप्टर आप स्टार मार्क करोगे अमलगमेशन, सारे बच्चे स्टार मार्क करेंगे। फर्स्ट डे क्लियर रखिए हम लोग को कहां कहां पे हैमर करना है सही से। दूसरा कंसोलिडेशन और तीसरा पार्टनरशिप।
ये तीन ऐसे चैप्टर है कि एग्जाम में 15 मार्क्स से नीचे इनसे क्वेश्चन नहीं आएगा। हर टर्म में 15 मार्क का क्वेश्चन आपको इन तीन चैप्टर से दिखेगा। ये तीनों सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर्स है हमारे ग्रुप 2 के। ये हो गया सबसे पहले कंटेंट। ये टोटल 70 टू 75 मार्क का कंटेंट है जो एग्जाम में आपको देखने मिलेगा। बैलेंस 25 टू 30 मार्क अगर बोलूं तो वो पता है क्या होता है हम लोग का अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स। एएस की आपको एक अलग बुक दी जाएगी, जो पहले से पढ़ रहे बच्चे उनको तो पहले से मिल गया होगा, जो नए बच्चे उनको एएस का बुक मिलेगा। अकाउंटिंग स्टैंडर्ड अगर ग्रुप 2 में बात करूं तो पहले ग्रुप 2 में accounting standard were almost equal to group 1 में जितना अकाउंटिंग स्टैंडर्ड था उससे कम था, बट ग्रुप 1 के कुछ अकाउंटिंग स्टैंडर्ड अब ग्रुप 2 में ट्रांसफर कर दिए गए, तो ग्रुप 2 में नंबर ऑफ अकाउंटिंग स्टैंडर्ड थोड़ा बढ़ गया है। मैं एएस के नंबर्स लिख रहा हूं, आप मेरे साथ साथ लिखिए ताकि एक ही जगह सिलेबस कंप्लीट हो जाए। AS 4, 5, AS 4, AS 5, AS 7, AS 9, 4, 5, 7, 9, 17, 18, 19, 20, 17, 18, 19, 20, 24, 26, 29। इतने अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स हम लोग को ग्रुप 2 के सिलेबस में पढ़ने हैं। देखो कितने अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है टोटल 11। ये 11 अकाउंटिंग स्टैंडर्ड तो एएस वाले पोर्शन से हम लोग को पढ़ना है, और 2 अकाउंटिंग स्टैंडर्ड हम लोग का इस चैप्टर्स में भी कवर्ड होगा। <coughs> अमलगमेशन के पास लिखो AS 14, consolidation के पास लिखो AS 21। Total इतना सारा अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स हमको कवर कराना है ग्रुप 2 के सिलेबस में। अब देख, लास्ट टर्म तक का अगर पेपर पैटर्न मेरे से पूछेगा जो नवंबर 19 में आया, पेपर पैटर्न ऐसा ही था, 75 मार्क तक का आपको सब्जेक्टिव अटेम्प्ट करना पड़ता था क्वेश्चंस वगैरह, 25 मार्क तक का एएस आता था। अब क्योंकि एएस का नंबर्स बहुत ज्यादा बढ़ गया है, I expect 25 से मार्क्स बढ़ के भी 35 टू 40 हो जाना चाहिए ग्रुप 2 में एएस का कंटेंट। ग्रुप 1 में वही एएस का कंटेंट थोड़ा 5 मार्क्स कम भी हो जाएगा, 25 से 20 हो जाएगा। तो अगर ये 30-35 मार्क का रहा तो 120 मार्क का अगर पेपर बोलूं तो बैलेंस 90 मार्क्स तुमको सब्जेक्टिव मिलेगा, और अटेम्प्ट करने वाइज बोले तो 20 मार्क्स एएस कंपलसरी रहेगा, 80 मार्क आपको सब्जेक्टिव अटेम्प्ट करना पड़ेगा। तो हम लोगों को ना इतना कुछ ग्रुप 2 में कवर करने का है। ग्रुप 2 का मजा यही है, ग्रुप 2 में बहुत कुछ ग्रुप 1 का कॉमन, ग्रुप 1 में जो आपने कॉन्सेप्ट पढ़े हैं वो बहुत ग्रुप 2 में काम आएंगे, और बहुत सारे चैप्टर ऐसे हैं जो ग्रुप 1 का कॉन्सेप्ट अगर स्ट्रांग है तो ग्रुप 2 के चैप्टर्स अपने आप कंप्लीट हो जाएंगे। जैसे चैप्टर्स लाइक Buyback जो मैं आज स्टार्ट करूंगा वो पूरा का पूरा सेम है जो रिडेम्पशन ऑफ प्रेफरेंस शेयर आपने ग्रुप 1 में पढ़ा था। तो इस टाइप के बहुत सारे कॉन्सेप्ट है जो ग्रुप 1 से ग्रुप 2 में कैरी फॉरवर्ड होंगे। ग्रुप 1 अच्छा से किया हुआ है तो ग्रुप 2 अपने आप हो जाएगा।
अकाउंटिंग वाइज थोड़ा सा ढीला है कॉन्सेप्ट, कुछ ही चैप्टर अकाउंटिंग वाइज अच्छे हैं, जैसे कंसोलिडेशन का चैप्टर अकाउंटिंग वाइज बहुत स्ट्रांग है। बात बाकी अकाउंटिंग वाइज यहाँ पे कोई टफनेस नहीं लगेगा। जो है आपको लॉ पता होना चाहिए, लॉ के हिसाब से आप काम करना है। ये सारे जितने चैप्टर्स है ना, पहला कंसोलिडेशन तक, ये सारे कंपनी से रिलेटेड है। किससे रिलेटेड है? कंपनी से। और लास्ट चैप्टर किसका है? पार्टनरशिप का। तो हम लोग यहाँ पे क्योंकि कंपनी अकाउंट्स पढ़ने जा रहे हैं तो कंपनीज एक्ट के प्रोविजंस भी हम लोग को बहुत जगह पर काम आएंगे, जो हम लोग को पढ़ते पढ़ते समझते समझते अकाउंटिंग को यूज करना पड़ेगा। डन। मेरा पढ़ाने का तरीका होगा, अभी हम लोग शेयर कैपिटल स्टार्ट करेंगे सबसे पहले। 2 क्लास के आसपास Buyback में लगेगा, 1.5 से 2 क्लास ईसॉप में लगेगा। शेयर कैपिटल वाला पार्ट ऐसा चीज है जिससे 10 मार्क हर टर्म में आता है, 10 मार्क्स ऑलमोस्ट हर टर्म में। एक Buyback का क्वेश्चन दे देगा, एक ईसॉप का क्वेश्चन दे देगा, और ये सबसे इजी पार्ट है। फिर हम लोग पहले ना थोड़ा सा इजी इजी चैप्टर्स ग्रुप 2 का उठाएंगे, ताकि तुम्हारा ग्रुप 2 का जो वार्म अप सेशन है, जो इजी इजी चैप्टर है, वो फटाफट कंप्लीट हो जाए। दिसंबर लगते लगते हम लोग का इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन, लिक्विडेशन, एनबीएफसी में ट्राई करूंगा, नहीं तो ये 2 चैप्टर और शेयर कैपिटल अपने कंप्लीट कर देंगे। फिर जनवरी में आते ही सबसे पहला बड़ा चैप्टर उठाएंगे अमलगमेशन, एंड then फिर आगे धीरे धीरे जैसे करना होगा करेंगे। लास्ट चैप्टर कराऊंगा मैं कौन सा? लास्ट चैप्टर इसलिए कराऊंगा, इस पार्टनरशिप के चैप्टर में मेरे को लिक्विडेशन का, अमलगमेशन का, ये सारे का कॉन्सेप्ट बार बार लगेगा। अगर ये चैप्टर्स हो गया तो ये चैप्टर आधा अपने आप कंप्लीट हो जाएगा, इसीलिए ये एकदम हम लोग लास्ट में पढ़ेंगे। डन। स्टार्ट करें पढ़ाई। कॉन्सेप्ट पेपर का जो पेपर पैटर्न है वो बिल्कुल सेम है पेपर हर CA Inter का। पहला 20 मार्क एएस का क्वेश्चन रहेगा जैसे ग्रुप 1 अकाउंट्स में रहता है। फिर आपको 6 क्वेश्चन दिए, 4-5 क्वेश्चन दिए जाएंगे, कोई भी 4 करने हैं 20-20 मार्क के, तो टोटल 100 मार्क का पेपर आपको अटेम्प्ट करना है, 120 मार्क का पेपर आएगा। तो पेपर पैटर्न में ऐसा कुछ नया नहीं है ग्रुप 2 में जो ग्रुप 1 में नहीं था। सेम ग्रुप 1 का पेपर पैटर्न ग्रुप 2 में लागू होगा। डन। तो वो सब बात करके फायदा नहीं है। स्टार्ट करें, हेडिंग दे दीदी, बहुत जगह है, फटाफट बैठिए। ये देखिए आपके दोस्त बोल रहे हैं ऐसा। हेडिंग दे शेयर कैपिटल। जो बच्चे मेरे को पहली बार देख रहे हैं, मेरे से पहली बार पढ़ने आए हैं, थोड़ा सा बात बता दे, हम लोग क्लास में हंसी मजाक थोड़ा ज्यादा कर लेते हैं, मन पे मत लीजिएगा, सॉरी ये लोग बोलते नहीं है कभी, हमको न बोले आज तक सॉरी। तो हाँ, क्या कल तो नहीं किया, मतलब कल तो कहा है मजाक मस्ती नहीं की है, हट। कल कैश फ्लो चल रहा था लास्ट क्लास, तो थोड़ा सा कल अच्छे से तुम लोग क्वेश्चन वगैरह कर रहा था। नहीं, हम लोग मजाक मस्ती बहुत करते हैं, मन पे कभी मत लीजिएगा, मन पे लगे तो खुद को सॉरी बोल लीजिएगा। और क्लास की टाइमिंग मैं ज्यादा पढ़ाता नहीं हूं, क्लास शुरू होती है उससे पहले क्लास खत्म होने का घंटा बज जाता है कि क्लास हो गया घर चले जाओ, बस वैसा ही कुछ रहता है। तो जो भी नए बच्चे पढ़ने आ रहे हैं टेंशन ना ले, बिल्कुल मजे से पढ़े। मेरे को आप अविनाश सर, अविनाश भैया, सर भैया कुछ भी बोल सकते हैं, अविनाश नाम से ना बुलाए।
कंधे पर हाथ दे के ना चले, बाद बाकी सब यहां पे जायज है। डन। हम लोग क्लास में डबल मीनिंग बात कभी नहीं करते। डन। तो मैं जो भी बोलूंगा उसका एक ही मतलब होगा, आप दूसरा मतलब कुछ सोचिएगा भी नहीं, ठीक। तुम लोग पहला दिन बदनाम मत करो। चलिए, share capital chapter 1, heading they buyback of shares and securities, 5 to 10 marks. Buyback word सुना होगा कंपनी लॉ में, सेक्शन पता है आपको? Very good. Section 68, 69 and 70, तीन सेक्शन बाईबैक से रिलेटेड कंपनीज एक्ट में आपने पढ़े होंगे। मेरे लिए काम का 68 और 69 है, 70 मेरे काम का, और 69 तो अभी ज्यादा ही काम का है। अरे सीआरआर का कॉन्सेप्ट है यार, सीआरआर का कॉन्सेप्ट है। डन। चलिए, हाँ हम तो यही बोल रहे थे, सीआरआर का कॉन्सेप्ट है सेक्शन 69, अच्छे से पढ़ने का है। आइए, हो गया, चलो पढ़ाई करते हैं। बस ऐसा ही मैं बोल रहा था, ये लोग कोई चीज को डबल मीनिंग बहुत ज्यादा लेते हैं, मैं एकदम सिंपल बात करता हूं। सुनिएगा, अगर आपने कंपनीज एक्ट में चैप्टर पढ़ रखा है तो बाईबैक शब्द का मतलब मैं चाहूंगा आप खुद बताएं कि बाईबैक होता क्या है। हाँ, ओके, इक्विटी शेयर्स को रिडीम करने का एक तरीका होता है बाईबैक, ठीक है। बच्चा बोल रहा है सर इक्विटी शेयर्स कंपनी अपने शेयर होल्डर से वापस ले लेगा और शेयर होल्डर को उनका पैसा, जो पैसा वापस करेगा वो किस हिसाब से? फेस वैल्यू, मार्केट वैल्यू, ठीक है, फेस वैल्यू के हिसाब से नहीं, मार्केट वैल्यू के हिसाब से वापस कर देगा। बच्चा बिल्कुल सही बोल रहा है। बाईबैक का मतलब होता है जब कंपनी को अपना इक्विटी शेयर कैपिटल वाला लायबिलिटी रीपे करना होता है। क्या करना होता है? रीपे। कंपनी क्या करती है, बाजार से अपना इक्विटी शेयर्स रीपर्चेज कर लेती है और उन शेयर होल्डर्स को उनका कंसीडरेशन देके रवाना कर देती है। ये जो repurchase of its own shares and securities by a company होता है, इसको हम लोग बाईबैक नाम से जानते हैं। देखो ये चीज जो हम लोग आज पढ़ने जा रहे हैं कि इक्विटी शेयर होल्डर को बोलेंगे शेयर वापस करो, हम तुमको तुम्हारा पैसा वापस कर देंगे, ये सेम काम हम लोग प्रेफरेंस शेयर्स के लिए ऑलरेडी कर चुके हैं। हम लोग एक चैप्टर पढ़े होंगे ग्रुप 1 में, redemption of preference share. Redemption of preference share में हमने पढ़ा कि प्रेफरेंस शेयर होल्डर का जब मैच्योरिटी आ जाता है, प्रेफरेंस शेयर जब कंपनी इशू करती है तो कंपनीज एक्ट का सेक्शन 55 क्या बोला था कि कोई भी कंपनी प्रेफरेंस शेयर इशू करेगी रिडीमेबल होना चाहिए विद इन 20 इयर्स। तो हर प्रेफरेंस शेयर का एक फिक्स्ड मैच्योरिटी होता है, जैसे ही मैच्योरिटी आता है कंपनी को प्रेफरेंस शेयर होल्डर का पैसा वापस करना पड़ता है। प्रेफरेंस शेयर होल्डर को कंपनी बोलती है आप अपना शेयर हमें वापस करो, हम आपको आपका पैसा, जैसे हमने वादा किया था हम आपको आपका पैसा वापस कर देते हैं। प्रेफरेंस शेयर और इक्विटी शेयर में सबसे बड़ा फर्क क्या है? Preference share has a fixed redemption period, but equity shares का कोई रिडेम्पशन पीरियड नहीं होता। इक्विटी शेयर में जब भी आपने पैसा लगाया, आपने यही सोच के पैसा लगाया कि आज लगाया है, जिस दिन कंपनी बंद होगी उसी दिन पैसा बचेगा तो मिलेगा, नहीं भी मिले तो डर नहीं है, हमने इस कंपनी में ग्रोथ के लिए, कैपिटल एप्रिसिएशन के लिए पैसा लगाया है, तो मैं रिस्क लेके पैसा लगा रहा हूं कि पैसा अगर नहीं भी आया तो मैं इसमें, मतलब मेरा ये सोच है नहीं भी आया तो चलेगा, बट मेरे को कंपनी में पैसा लगाना है क्योंकि मेरे को कंपनी में ग्रोथ पोटेंशियल दिख रहा है। तो जब इक्विटी शेयर में आप पैसा लगाते हो उसका कोई फिक्स्ड मैच्योरिटी नहीं होता। अगर लिस्टेड कंपनी है तो मार्केट में आप एक दूसरे के साथ खेला खेली करके बाइंग सेलिंग कर सकते हो, बट मान लो अनलिस्टेड कंपनी है या प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है जिनका शेयर्स मार्केट में ट्रेड नहीं करता, तो उनका शेयर ट्रांसफर करना इतना सिंपल नहीं है, आपको सेलर, आपको बायर ढूंढना पड़ेगा। उस केस में कंपनी आपको एक एग्जिट ऑप्शन देने के लिए बाईबैक का कॉन्सेप्ट यूज करती है। कंपनी बोलती है कि यार मेरे पास सरप्लस कैश बचा हुआ है। क्या बचा हुआ है? Surplus cash. मेरे पास सरप्लस कैश है, यानी मेरे पास लगाने के लिए इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज नहीं है, क्योंकि सरप्लस कैश बचा हुआ है, इसको आइडल रखने से अच्छा हम अपनी लाइबिलिटीज को वापस कर दे। लाइबिलिटीज को पे ऑफ करेंगे तो मेरे ऊपर जो कांस्टेंट चार्जेस आता है, जो खर्चा आता है, वो खर्चा भी मेरे ऊपर, जो कॉस्ट ऑफ कैपिटल का एक्सपेक्टेशन है, वो सारी चीजें भी मैं अपना क्या कर सकता हूं, ऑप्टिमाइज कर सकता हूं। वो करने के लिए कंपनी अपने इक्विटी शेयर होल्डर को बोलती है आप लाओ अपना शेयर, आप शेयर वापस करो, हम आपको आपका पैसा वापस करते हैं, आपकी लाइबिलिटी हम रीपे करना चाहते हैं। ये फेनोमेनन या ये काम को हम लोग बोलते हैं buyback of shares and securities. Buyback का डिस्क्रिप्शन कंपनी के हाथ में है। Buyback कभी भी कंपलसरी नहीं है। Redemption of preference share was always compulsory. Maturity आ गया, पैसा वापस करना पड़ेगा, but buyback is not compulsory. Company को अगर लगता है सरप्लस कैश है, शेयर होल्डर को वापस करना है, तो कंपनी डिसीजन लेगी, बाईबैक करेगी। अगर कंपनी को लगता है नहीं है सरप्लस कैश, तो बाईबैक जैसा टूल को वो यूज नहीं करती है। क्वेश्चन अराइजेस, सर ये बाईबैक कंपनी कर ही क्यों रही है? आंसर is, company के पास सरप्लस कैश है, कोई इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी नहीं है, कंपनी का हायर कॉस्ट ऑफ इक्विटी है, तो उस हायर कॉस्ट ऑफ इक्विटी को लोअर करने के लिए कंपनी अपने शेयर होल्डर को बोल रही है आप अपना शेयर्स वापस कीजिए, हम आपको पैसा वापस करते हैं। जैसे ही मेरा इक्विटी कम होगा, मेरा कॉस्ट ऑफ इक्विटी कम होगा, तो मेरा ओवरऑल कॉस्ट ऑफ कैपिटल क्या हो जाएगा, ऑप्टिमाइज हो जाएगा। सबसे बेसिक दो रीजन होता है। पहला रीजन, सरप्लस कैश को रीपे करने के लिए कंपनी लाइबिलिटी पे ऑफ करने के लिए कंपनी इक्विटी शेयर्स का बाईबैक करती है। दूसरा रीजन होता है अपना कॉस्ट ऑफ कैपिटल को ऑप्टिमाइज करने के लिए। आप जानते हैं cost of capital KE, KD, KP। सबसे ज्यादा कॉस्ट, हाईएस्ट कॉस्ट किसका होता है? केई का होता है, क्योंकि उसका रिस्क सबसे हाई है। तो जैसे ही मैंने अपने इक्विटी शेयर होल्डर को वापस पैसा दे दिया, अब मेरा केई जो है वो क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। केई अगर कम हो जाएगा तो मेरा ओवरऑल कॉस्ट ऑफ कैपिटल, जिसको केओ बोलते हो, वो भी क्या हो जाएगा, तो जब भी कंपनी को लगता है कि कंपनी को अपना कॉस्ट ऑफ कैपिटल ऑप्टिमाइज करना, अपना कैपिटल स्ट्रक्चर ऑप्टिमाइज करना, इक्विटी कम करके डेट इंट्रोड्यूस करना है, कंपनी इक्विटी कम करती है using the concept of buyback. और भी बहुत सारे रीजन होते हैं बाईबैक करने के। जैसे एक रीजन हो सकता है, मान लो कोई एक दूसरा राइवल कंपनी का शेयर्स टाइम टू टाइम खरीदते जा रहा है, परचेज करते जा रहा है, ताकि कंपनी के ऊपर मेजर शेयर होल्डिंग करके उसको टेक ओवर कर ले। तो कंपनी को लग रहा है कि क्योंकि उसके पास मेजर शेयर होल्डिंग का कंसंट्रेशन हो गया, अब वो हमें कंट्रोल करने लग जाएगा, उसको रोकने के लिए हम लोग क्या करते हैं, बाई बैक कर लेते हैं। जैसे उनसे बाई बैक करेंगे उनकी शेयर होल्डिंग कम हो जाएगी, हमारे प्रोमोटर की शेयर होल्डिंग स्ट्रेंथन हो जाएगी, परसेंटेज वाइज स्ट्रेंथन हो जाएगी, और हमारा वो टेक ओवर वाला बात पूरा नहीं हो पाएगा। तो जब भी कंपनी को लगता है कि कोई हॉस्टाइल टेक ओवर करना चाह रहा है, बिना हमारी इजाजत के हमारे शेयर्स अक्वायर करके हमें टेक ओवर करना चाह रहा है, कंपनी बाई बैक करके उस चीज को रोक सकता है। नेक्स्ट, कंपनी क्यों बाई बैक करता है? मान लो कंपनी का मार्केट में प्राइस धड़ाधड़ धड़ाधड़ गिर रहा है। क्यों गिर रहा है? लोगों को लग रहा है कि कंपनी का जितना सस्टेनेबल और अच्छा बिजनेस था आज के दिन उतना अच्छा नहीं है, लोगों की एक्सपेक्टेशन कंपनी से चेंज हो रही है और कंपनी का मार्केट प्राइस गिर रहा है। कंपनी अपने शेयर होल्डर्स में कॉन्फिडेंस जगाने के लिए बहुत बार हायर प्राइस पे शेयर्स बाई बैक करती है। जैसे लास्ट 2 सालों में टीसीएस, इंफोसिस वगैरह कंपनी ने अपने शेयर्स बाई बैक किए थे एट हायर प्राइस। हुआ क्या, जैसे ही यूएस में डोनाल्ड ट्रंप आया और उनके वीजा वाले जो रेस्ट्रिक्शंस है उन्होंने उनको टाइट किया, IT companies जो इंडिया की थी, जो यूएस में जिनका बहुत बड़ा ऑपरेशन है, टीसीएस, इंफोसिस दोनों का यूएस में ऑपरेशंस बहुत स्ट्रांग है। जैसे ही उनका ये यूएसए का प्रॉब्लम शुरू हुआ, उनके जो मार्केट प्राइस थे, क्योंकि दिख रहा था कि यूएसए में इनका बिजनेस अब खराब होने वाला है, लोगों की एक्सपेक्टेशन इनसे कम होती गई और यूएस में मार्केट प्राइस क्या होते गया, कम होते गया। जो इंडिया का शेयर प्राइस था वो कम होते गया। जैसे ही प्राइस कम हो रहा था, टीसीएस को लगा कि यार अब ये मेरा मार्केट प्राइस गिरते जा रहा है और हमारा जो एक्चुअल वैल्यू होना चाहिए था हम उसके नीचे ट्रेड करने लग गए। अब लोगों में कॉन्फिडेंस जगाने के लिए टीसीएस ने बोला जो आपको दाम दिख रहा है 2100 2200 रुपया, हम उस शेयर का आपको 2300 400 में बाईबैक करेंगे, क्योंकि हमारे शेयर की एक्चुअल वर्थ 2300 400 रुपए है। क्योंकि मार्केट सही नहीं चल रहा है, यूएस में प्रॉब्लम है, तो आपको लग सकता है हमारी कंपनी अच्छी नहीं है, बट आप कंपनी से कॉन्फिडेंस खोइए मत। अगर आपको लगता है आपको इस कंपनी में नहीं रहना, आप दूसरों को मत बेचिए लोअर दाम पे, आप हमसे हायर दाम पे बाईबैक करवा लीजिए। तो इससे क्या होता है, शेयर होल्डर का कॉन्फिडेंस स्ट्रेंथन होता है कि कंपनी जब अपना ही शेयर के लिए हायर दाम देने के लिए तैयार है, मतलब कंपनी का शेयर प्राइस जो गिर रहा है वो टेम्पोररी है, वो परमानेंट नहीं है। तो जब स्लगिश मार्केट चलता है, कंपनी शेयर होल्डर्स में कॉन्फिडेंस बढ़ाने के लिए कंपनी बाईबैक का ऑप्शन यूज करती है। तो कैपिटल स्ट्रक्चर को ऑप्टिमाइज करने के लिए, कॉस्ट ऑफ कैपिटल को ऑप्टिमाइज करने के लिए, सरप्लस कैश को रीपे करने के लिए, हॉस्टाइल टेकओवर से बचने के लिए, या फिर स्लगिश मार्केट कंडीशंस में अपने शेयर होल्डर को कॉन्फिडेंस प्रोवाइड करने के लिए बाईबैक का ऑप्शन कंपनियां यूज करती है। पहले बताइए बाईबैक किसको बोलते हैं और बाईबैक कोई कंपनी क्यों करती है, वो आपको क्लियर हुआ? एक बात हमेशा ध्यान रखना, बाईबैक जब भी बात करें ना, बाईबैक हम लोग जो बोले वॉल्यूंटरीली है, वॉल्यूंटरी मतलब कंपनी का इच्छा हुआ तो करेगा, नहीं इच्छा हुआ तो नहीं करेगा। रिडेम्पशन के केस में हमेशा ये चीज क्या था? कंपल्शन। आजकल एक ऑप्शन आ गया, रोल ओवर कर दो। क्या कर दो? Roll over. अगर आपके पास पैसे नहीं है, कैश नहीं है, कंपनी के पास रीपेमेंट नहीं कर पा रहे हैं, तो आप प्रेफरेंस शेयर होल्डर का नया मैच्योरिटी से नया प्रेफरेंस शेयर इश्यू करके उनको रोल ओवर कर दो। बाईबैक में सब रोल ओवर वगैरह नहीं चलता है। बाईबैक अगर आपने ऑप्शन यूज किया है, आपने वो कर दिया रेजोल्यूशन पास, तो बाईबैक में फिर आपको कैश पेमेंट करके ही बाईबैक करना होगा। ऐसा नहीं है कि बाईबैक पहले किए फिर बोले पैसा नहीं है देने को तो अब हम बाईबैक नहीं कर पाएंगे। यह सब बाईबैक के केस में चलता। रिडेम्पशन में पहले से ही प्राइस फिक्स कर रहता है कि कितना दाम पे आपको रिडीम करेंगे। बाईबैक में प्राइस फिक्स नहीं रहता है। जिस दिन आप बाईबैक का ऑप्शन दोगे उस दिन जो शेयर मार्केट में प्राइस चल रहा है उसी प्राइस के हिसाब से आप अपना बाईबैक प्राइस भी तय कर लेते हो। अगर कंपनी कोटेड नहीं है, लिस्टेड नहीं है, तो उस दिन का कंपनी का जो बुक वैल्यू ऑफ शेयर्स है उसके हिसाब से हम लोग शेयर्स का फेयर वैल्यू निकाल के शेयर की बाईबैक प्राइस तय करते हैं। सर बाईबैक करने से अल्टीमेटली इफेक्ट क्या होगा? इफेक्ट बिल्कुल वैसा ही जैसा रिडेम्पशन में होता था। अगर कंपनी ने अपना लायबिलिटी पे कर दिया तो इक्विटी शेयर कैपिटल वाला लायबिलिटी कम हो जाएगा क्योंकि हमने रीपे कर दिया, और क्योंकि हम पेमेंट कर रहे हैं तो हमारा कैश वाला एसेट भी कम हो जाएगा। तो एक साइड कंपनी में इक्विटी शेयर कैपिटल का लायबिलिटी खत्म हो जाएगा, दूसरा साइड कैश वाला एसेट कम हो जाएगा। इन्वेस्टर के लिए this is nothing but a sale of investment. हम लोग अब मार्केट में नहीं बेच के कंपनी को ही दे दिया और कंपनी उसके बदले हमको क्या दे दिया? पैसा दे दिया। तो जब इन्वेस्टर अकाउंटिंग करेगा हमेशा इन्वेस्टमेंट सेल की तरह अकाउंटिंग करेगा। जब कंपनी अकाउंटिंग करेगा कंपनी बोलेगा this is a repayment of liability, हमने अपने शेयर कैपिटल वाली लायबिलिटी का रीपेमेंट कर दिया। अब क्योंकि रिडेम्पशन ऑफ प्रेफरेंस शेयर्स में भी यही होता था, रिडेम्पशन ऑफ प्रेफरेंस शेयर में क्या होता था? प्रेफरेंस शेयर कैपिटल वाला लायबिलिटी रीपे कर रहे हैं तो कैपिटल कम हुआ, क्योंकि पेमेंट करना पड़ रहा है तो मेरा कैश भी कम होता था। सेम चीज क्योंकि बाईबैक में हो रहा है, जब हम लोग अकाउंटिंग एंट्रीज डिस्कस करेंगे ना, रिडेम्पशन और बाईबैक का अकाउंटिंग एंट्रीज डिट्टो सेम होगा। क्या होगा? एकदम सेम, एक भी चेंज नहीं होगा। जो मैंने सीक्वेंस आपको रिडेम्पशन में पढ़ाया था सेम सीक्वेंस हम लोग बाईबैक में भी सीखेंगे। 2 मिनट के अंदर आपको जर्नल एंट्री लर्न हो जाएगा। मेजर जो डिफरेंस है ना, वो डिफरेंस है कंपनीज एक्ट के प्रोविजन में। और मेन प्रोविजन जो बाईबैक का है ना, वो कौन से सेक्शन में है? सेक्शन 68, जहां पर बाईबैक से रिलेटेड सारी कंडीशंस लिखी हुई है कंपनीज एक्ट में। हम लोग को जो भी अकाउंटिंग करना है, अकाउंटिंग करने से पहले मेरे को तुमको सेक्शन 68 और 69 पढ़ाना पड़ेगा, उसके बाद हम लोग अपना अकाउंटिंग का प्रोसेस स्टार्ट करेंगे। पहले बताइए, जो रिडेम्पशन प्रेफरेंस शेयर्स का होता है वही बाईबैक क्या चीज का होता है? इक्विटी शेयर का। फर्क इतना है, वो कंपलसरी है, ये वॉलंटरी है। कंपनी अपने इच्छा से कर रही है, वहां कंपनी का कोई इच्छा नहीं चलता, टाइम आया पेमेंट कर दो। डन है क्या बात? बिल्कुल लिखे। Point number 1, पॉइंट नंबर 1, मेरा थोड़ा सा लिखाने का ज्यादा आदत है, आपकी कॉपीज अच्छे से मेंटेन होनी चाहिए, ये मेरा एकदम मानना है, तो थोड़ा लिखाने का ज्यादा आदत है, अगर आप थक जाए तो थोड़ा हाथ वाथ मल के फिर से लिखना चालू कर दीजिएगा। बाईबैक ऑप्शन नहीं है। हाँ, क्या शेयर होल्डर को? नहीं नहीं, वो जरूरी नहीं है। उसमें डिफरेंट डिफरेंट टाइप का मोड्स होता है। एक होता है प्रोपोर्शनेट बेसिस पे, सबको देना ही पड़ेगा, हमने कर लिया, अगर रेजोल्यूशन पास हो गया everyone has to give his proportionate share to us. एक हो गया डायरेक्टली ओपन मार्केट, जिसको इच्छा है कंपनी को दे दो, कंपनी उसका पैसा वापस कर देगी, जिसको इच्छा नहीं है मत दो। तो डिफरेंट मोड्स होता है बाईबैक का, वो जरूरी नहीं है कि हमेशा कंपलसरीली देना ही होगा, किस मोड से बाईबैक हो रहा है उस तरीके से हम लोग देखते हैं उस चीज को। तीन मोड होता है, ओपन मार्केट से, दूसरा share holders on a proportionate basis, तीसरा एम्प्लॉइज से भी हम लोग बाईबैक कर सकते हैं। जो मोड आपने यूज किया है उसके हिसाब से बात होगा। लिखे, buyback means repurchase of its own equity shares, repurchase of its own equity shares, repurchase of its own equity shares by a company, by a company, repurchase of its own equity shares by a company against payment of, against payment of specified consideration, against payment of specified consideration, bracket में लिखे buyback price. Indra, against payment of specified consideration, bracket में लिखे buyback price. Okay, आवाज ज्यादा है, बंद करना, थोड़ा कम करना। Buyback price, full stop. Point number 2, point number 2, it is a mode, it is a mode of repayment, it is a mode of repayment of liability, liability of equity share capital. It is a mode of repayment of liability of equity share capital by the company, by the company. Point number 3, transaction structure, transaction structure.
ट्रांजैक्शन स्ट्रक्चर, दो पार्टी, बोलो कौन? कंपनी और equity share holders. Preference share holder shares का वगैरह का Buyback नहीं होता है कभी भी, क्योंकि उनका तो पहले से ही फिक्स्ड रिडेम्पशन है। इक्विटी शेयर होल्डर क्या वापस करेगा? इक्विटी शेयर्स वापस कर देगा कंपनी को। कंपनी उनको क्या देगा? कंसीडरेशन। किस नाम से? Buyback price. Buyback price. Equity shares वापस कर देगा और ये कंपनी इसको कंसीडरेशन पेमेंट करेगा। कंपनी इक्विटी शेयर्स को क्या कर देगा? इक्विटी शेयर्स कैंसल्ड, क्योंकि जब तक शेयर कैंसिल नहीं होगा तब तक लायबिलिटी खत्म पड़ा होगा। 7 दिन के अंदर इक्विटी शेयर जो है वो एक्सटिंग्विश करना पड़ता है आपको, कंप्लीशन ऑफ Buyback से 7 दिन के अंदर कैंसल्ड। डिपॉजिटरीज फॉर्म में इलेक्ट्रॉनिकली कैंसिल कर दिया जाता है उसको, वहां से उसके डेटा को उड़ा दिया जाता है। डन। उसका पेपर जो कंपनी के पास होता है वो अलग से, जो डिपॉजिटरी के पास रखा है वो भी आपको करना पड़ता है, और डीमैट फॉर्म से जो इलेक्ट्रॉनिकली है वो भी आपको हटाना पड़ता है, दोनों। कंपनी के हाथ में इफेक्ट बताओ, इक्विटी शेयर कैपिटल कम हो जाएगा, खत्म नहीं होगा, कम होगा बोल रहा हूं, क्योंकि सारा का सारा शेयर एक बार में Buyback नहीं हो सकता, उनकी लिमिट्स दी हुई है कंपनीज एक्ट में। और दूसरा कैश वाला एसेट कम हो जाएगा क्योंकि आपको रीपे करना है। शेयर होल्डर के हाथ में ये कैसे अकाउंट फॉर होगा? Sale of investment. जैसे आप इन्वेस्टमेंट सेल की अकाउंटिंग करते हो वैसे ही आपको अकाउंट फॉर करना है। फर्क बस इतना है, ये आप मार्केट में नहीं बेच के कंपनी को वापस देके पैसा ले रहे हो, और कोई फर्क नहीं है। तो शेयर होल्डर अपना शेयर वापस करेगा, कंपनी उसको उसका पैसा वापस करेगा, कंपनी के हाथ में शेयर कैपिटल कम हो जाएगा, कैश कम हो जाएगा, और उसके लिए वो क्या माना जाएगा? Sale of investment. Point number 4, reasons क्यों Buyback करते हैं। रीजंस, ये सब 5 मार्क का एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है, थ्योरेटिकल क्वेश्चन नंबर 6 में, लास्ट क्वेश्चन में। डन। नंबर ए लिखो, to repay huge surplus cash, to repay huge surplus cash available with the company. अगर कंपनी के पास ह्यूज सरप्लस कैश बैलेंस है तो वो उसको रीपे करने के लिए Buyback कर सकती है। पहले एक बात पूछूं तेरे से, एक कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन पूछ रहा हूं। मान ले कंपनी में डिबेंचर्स है, प्रेफरेंस शेयर्स है, लोन है और इक्विटी शेयर्स है। कंपनी के पास बहुत ह्यूज सरप्लस कैश है, पहले किसको पे करना चाहिए?
देखो, डिपेंड करता है कैपिटल स्ट्रक्चर आपको कैसा रखना है, डन। बट अगर तुम मेरे से नॉर्मल भाषा में पूछो, एक स्टूडेंट की तरह अगर आंसर दूं, मैं बोलूंगा पहले फिक्स चार्ज इंस्ट्रूमेंट्स को पेमेंट करो। फिक्स चार्ज इंस्ट्रूमेंट को पेमेंट करोगे तो जो इंटरेस्ट का कॉस्ट है वो बच जाएगा, नेक्स्ट ईयर से प्रॉफिट बढ़ेगा, अगर प्रॉफिट बढ़ेगा तो ग्रो करेगा, ईपीएस ग्रो करेगा, आपका जो इक्विटी शेयर्स का अर्निंग पर शेयर है वो ग्रो करेगा, क्योंकि आपके इंटरेस्ट वाला खर्चा क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। तो आप पहले लोन वगैरह को पेमेंट करते हो, उसके बाद equity share. Always remember, shares का Buyback तभी पॉसिबल है जब आपने डिफॉल्ट नहीं किया हो payment of loan, payment of debenture, payment of preference share. मान लो प्रेफरेंस शेयर का टाइम आ चुका है, आपने उनको अभी तक पेमेंट नहीं किया और इधर आप बोल रहे हो हम इक्विटी शेयर को Buyback करेंगे, कंपनीज एक्ट मारेगा जूता, बोलेगा जिसका टाइम आया उसको तो दिया नहीं और अब बोल रहा है इक्विटी शेयर को रीपे करेंगे, वो पॉसिबल ही नहीं है। सेक्शन 70 में प्रोहिबिशन लगा दिया, और प्रोहिबिशन सिर्फ एक साल नहीं, उसके बाद नेक्स्ट 3 साल ठीक करने के बाद 3 साल तक नहीं कर सकते Buyback. वो सॉल्वेंसी पोजीशन ताकि स्ट्रांग रख सके इसके लिए वो करने अलाउड नहीं है। तो अगर आपके यहां डिबेंचर्स, प्रेफरेंस शेयर वगैरह का लायबिलिटी है जो आपने रीपे नहीं किया टाइम आने पर ओवर ड्यू है, तो पहले उनको रीपे करना पड़ेगा तभी Buyback अलाउड है, अदरवाइज Buyback अलाउड। मान लो भैया प्रेफरेंस शेयर ऐसा है जिसका टाइम नहीं आया, तो हम Buyback कर सकते हैं, कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, तब कोई दिक्कत नहीं है, एक्ट ने मना नहीं किया है। बट आपको देखना पड़ेगा कि हमारी फ्यूचर में जो सॉल्वेंसी पोजीशन है वो सही रहेगी या डायरेक्टर लोग को एक डिक्लेरेशन ऑफ सॉल्वेंसी देना पड़ता है, उसमें बताना पड़ता है कि नेक्स्ट एक ईयर तक जो भी लायबिलिटी आएगी हम उनको रीपे कर पाएंगे, हम सॉल्वेंट रहेंगे, वो उनको डिक्लेयर करके देना पड़ता है। तो ये सारी चीज देखने के बाद ही Buyback होता है। Buyback का काम इतना सिंपल नहीं है, buyback is a very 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 technical job to be done. अगर इसमें आप कहीं गलती करते हो, उल्टा पुल्टा पैसा चला जाता है, फिर कंपनी को रिवाइव करना ही मुश्किल हो जाता है। टीसीएस एक तो Buyback किया, पता है कितना रुपया उड़ाया? 16,000 करोड़ रुपया Buyback में वापस किया है। 16,000 करोड़ रुपया एक तो Buyback किया, उसमें वापस किया है। तो कितना बड़ा उसके पास सोच कैश रिजर्व होगा। बिना कैश रिजर्व के आप कभी भी Buyback कर ही नहीं सकते। मार्केट के नहीं, 16,000 करोड़ नहीं, अगर प्राइस के हिसाब से बात करूं, मार्केट से 15-20% अप में वो Buyback किया था, जो भी 10-15% अप में वो Buyback किया था, उसका 2300 वगैरह प्राइस चल रहा था, 2500 के आसपास कुछ Buyback किया था, वो जो भी परसेंटेज है वो कैलकुलेट कर ले। बट वो हायर प्राइस पे Buyback किया था क्योंकि उस समय उसका पोजीशन खराब चल रहा था, शेयर होल्डर कॉन्फिडेंस को एनहांस करने के लिए ही उन्होंने Buyback किया था। आगे number B, to optimise, बोलिए क्या, capital structure and overall cost of capital. To optimize capital structure and overall cost of capital. Number C, to prevent hostile takeovers.
Number D, to enhance shareholders confidence, shareholders confidence in sluggish market, in sluggish market, to enhance shareholders confidence in sluggish market. कुछ लोग ऐसा भी बोलते हैं, to improve EPS and earning percentage, return on capital employed समझते हो? Return on capital employed, earning percentage भी बोलते हैं हम लोग। To improve EPS and return on capital employed, ये कैसे इंप्रूव होगा रे? पी रेशियो का बात नहीं है, टोटल नंबर ऑफ शेयर्स कम हो जाएगा तो न मेरा ईपीएस क्या हो जाएगा? ईपीएस होता है profit divided by number of shares. अगर नंबर ऑफ शेयर्स कम हो जाएगा तो ईपीएस। मेरा इसमें एक क्रॉस क्वेश्चन है, क्रॉस क्वेश्चन है। क्वेश्चन ऐसा है, तुम कैश वापस कर रहे हो, कैश वापस कर रहे हो मतलब जो बिजनेस का स्केल था, जितना एसेट था कम हो गया, तो अब प्रॉफिट भी तो, very good, the word is surplus cash, मतलब जो बिजनेस में लगा हुआ है वो निकाल के नहीं दे रहे हैं, जो एक्स्ट्रा बचा हुआ है, जो रिजर्व्स है, जिसका कोई यूटिलाइजेशन नहीं है या जिसका यूटिलाइजेशन का जो बेनिफिट है वो कॉस्ट ऑफ कैपिटल से कम है, हम लोग उस पैसे को वापस कर रहे हैं, तो इसमें इंप्रूव ही होगा, ईपीएस खराब नहीं होगा।
मेरे पास ज्यादा शेयर है और आप मेरे से खरीद रहे हो कि बाकी
आप मार्केट से
तो अगर मार्केट से आप खरीद रहे हो, तुरंत कैंसिल कर रहे हो, तो नंबर ऑफ शेयर
नहीं, मार्केट से नहीं, उस समय हम प्रोपोर्शनेट बेसिस पे करेंगे, प्रोमोटर्स को छोड़ के सबसे प्रोपोर्शनेट बेसिस।
तो आप ऑपरेशन ले लिए, मेरे पास तो उतना ही शेयर रहेगा,
कैसे कम होगा? सबको बोले टेंडर करना ही पड़ेगा।
मेरे से भी उतना ही।
हाँ, प्रोपोर्शनेट बेसिस पे लेंगे, फिर ओपन मार्केट नहीं रखे, ओपन मार्केट रखेंगे तो तुम दोगे ही नहीं, तुम्हारा तो और होल्डिंग बढ़ जाएगा। प्रोपोर्शनेट बेसिस पे लेंगे, उस समय बोलेंगे सबको अपना 10% मिनिमम देना पड़ेगा, उस हिसाब से Buyback करेंगे। डन। प्रोमोटर को बोलेंगे आपको नहीं देने की जरूरत है, तो प्रोमोटर का होल्डिंग स्ट्रेंथन हो जाएगा और बाहर वाले की होल्डिंग कम हो जाएगी। ठीक, पहले बताइए रीजंस फॉर Buyback आपको क्लियर है? तो पॉइंट नंबर बी बोल रहा है कि अगर आपको ऐसा करना है कि आपका जो कैपिटल स्ट्रक्चर है उसमें बहुत ज्यादा इक्विटी कंपोनेंट है, इक्विटी कंपोनेंट में दो चीज, शेयर कैपिटल और रिजर्व्स बहुत ज्यादा है, आप उस इक्विटी को रीपे करके डेट लेके बिजनेस करना चाहते हो तो आपकी, ताकि आपका जो ओवरऑल कॉस्ट ऑफ कैपिटल होता है, हम लोग जानते हैं KD is always lower than KE, तो अगर हम लोग हायर कॉस्ट केई को रिप्लेस कर दे और लोअर कॉस्ट डेट पे बिजनेस करे तो हमारा जो ओवरऑल कॉस्ट ऑफ कैपिटल है वो क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। बट एमएम मॉडल्स वगैरह याद रखना, एक लेवल से ज्यादा अगर डेट ले लिया तो फिर वो डबल एजेड स्वॉर्ड जानते हो ना, double edged sword, trading on equity. एक लेवल से अगर तुमने ज्यादा डेट ले लिया तो इक्विटी को रिस्क लगना चालू हो जाता है, फिर तुम्हारा जो केई है वो बहुत हायर रेट से बढ़ेगा और आपका केओ क्या हो जाएगा, तो आप अपने हिसाब से ऑप्टिमम कैपिटल स्ट्रक्चर सेलेक्ट कर लो कि आपको कितना कॉस्ट ऑफ कैपिटल चाहिए, क्या आपका कैपिटल स्ट्रक्चर होना चाहिए, उसके हिसाब से आप Buyback करके मिक्स कर सकते हो। डेट को रीपेमेंट कर दिया, इक्विटी बढ़ाना है, इक्विटी रीपेमेंट कर दिया, डेट बढ़ाना है, तो उस हिसाब से हम लोग अपना कैपिटल स्ट्रक्चर ऑप्टिमाइज करते हैं। डन। पहले बताइए Buyback किसको बोलते हैं और Buyback का ट्रांजैक्शन किस तरीके से होता है, वो आपको बात समझ में आई। अब हम लोग को सीखना है कि Buyback का अकाउंटिंग कंपनी कैसे करता है। हम लोग को यहां पे जो भी पढ़ना है कंपनी के पर्सपेक्टिव से पढ़ना है। तो कंपनी एक Buyback का अकाउंटिंग किस तरीके से करना है वो हम लोग को सीखना है। बट अकाउंटिंग सिखाने के लिए मेरे को कंपनीज एक्ट के दो सेक्शन के कुछ पॉइंट्स आपके साथ डिस्कस करने होंगे। एक है सेक्शन 68 और एक तुम्हारा फेवरेट सेक्शन 69। चलिए पॉइंट नंबर 5। क्या हो गया, क्यों हंस रहे हो? सीआरआर तो पसंद है ना तुम लोग को? नहीं पसंद है? नहीं, हमको लगा था रिडेम्पशन ऑफ प्रेफरेंस शेयर से तुम लोग को अच्छा लगा वो कॉन्सेप्ट। नहीं, वो प्रोपोर्शनेट बेसिस में हम लोग बोलते हैं कि हम लोग 10% Buyback करेंगे, अगर रेजोल्यूशन पास हो गया तो चाहे कोई मना भी कर रहा है देना उसको भी पड़ेगा। हाँ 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 हाँ, ऐसा नहीं है कि आपका इच्छा नहीं है तो आप बैठे ही है, अगर आपने नहीं भी बोला है तो आपको देना पड़ेगा वो। हाँ हाँ, और प्रोपोर्शनेट बेसिस के समय सबको देना पड़ता है, वो डिपेंड करता है कंपनी किस तरीके से लेना चाहती है।
मान लीजिए किसी के पास मेजर शेयर होल्डिंग है, तो वो अगर एसआर पास
हाँ, उंगली कर दिया तो उंगली कर दिया, उसके बिना एसआर पास नहीं हो सकता, फिर वो प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। तो उसका डिसीजन मेकिंग में पार्ट तो है ही है, तो उसके हिसाब से काम चलेगा। डन। पॉइंट नंबर 5 लिखेंगे, प्रोविजंस ऑफ कंपनीज एक्ट। कौन कौन सा सेक्शन? Very good, 68 and 69। चलिए बोलना शुरू करें। सबसे पहले लिखना नहीं है, अब सुनते जा। सबसे पहले सेक्शन 68, कुछ बोल रहा हूं ध्यान से सुनना। बहुत सारी बातें ऐसी है जो एक्ट में अलग तरीके से लिखी है बट उसको समझना अलग तरीके से पड़ता है। प्रेफरेंस शेयर का रिडेम्पशन अगर अच्छे से किया हुआ है तो ये अपने आप सब समझ में आ जाएगा एक बार में बोलते ही, नहीं तो वापस ट्राई करना, redemption of preference share revise हो जाएगा। पहला सेक्शन 68 में बात बोला गया कि कंपनी जब Buyback करेगी उसको एक ह्यूज कैश फंड चाहिएगा। क्या चाहिएगा? ह्यूज कैश फंड, क्योंकि हम लोग रीपे करेंगे ना अपना शेयर होल्डर्स को, तो हम लोग को एक ह्यूज सरप्लस कैश फंड चाहिएगा जिसको हमको रीपे करने में यूज करना है। तो क्वेश्चन अराइज हुआ, ये कैश फंड या ये फंड्स आप कहां कहां से लेके आएंगे, जिसको हम लोग बोलते हैं सोर्सेज ऑफ Buyback. क्या बोलते हैं? Sources of buyback. Companies act ने बोला Buyback के 3 सोर्सेज हो सकते हैं। कितने सोर्सेज? मैं ब्रॉडली बोलूंगा 2, फिर ये 2 बन जाएंगे 3।
पहला सोर्स, ध्यान से बीच में मत बोलना, पहला source out of existing assets. Out of existing asset मतलब हमारे पास जो बैलेंस शीट में, बिजनेस में जो cash balance, bank balance, investments वगैरह पड़ा है जिनका काम नहीं है, हम लोग उनको बेच वगैरह के जो पैसा रियलाइज करेंगे उस पैसा से हम लोग Buyback कर सकते हैं। बट एग्जिस्टिंग एसेट से Buyback उतना ही, Buyback के लिए उतना ही पैसा यूज कर सकते हैं जितना आपके पास दो चीज है, एक फ्री रिजर्व और दूसरा सिक्योरिटीज प्रीमियम। जब आप Buyback पढ़ोगे, सेक्शन 68 पढ़ोगे, वहां पे सीधा लिखा हुआ है out of free reserve, out of securities premium. But आपको एक चीज समझना पड़ेगा कि फ्री रिजर्व या सिक्योरिटीज प्रीमियम कोई गुल्लक नहीं है जिसके अंदर पैसा डाला हुआ है, वो सिर्फ एक बुक एंट्री है। क्या है? Book entry. हमारे पास प्रॉफिट्स कमा के आया था, हमने उसको रिजर्व में ट्रांसफर कर दिया। हमने शेयर इश्यू किया था एट अ हायर वैल्यू, हमने उसको सिक्योरिटीज प्रीमियम अकाउंट में क्रेडिट कर दिया। पैसा कभी भी रिजर्व में नहीं होता है, पैसा हमेशा एसेट साइड में होता है। आपने दोनों साइड के कभी नाम सुने हैं? Source of fund, application of fund. Source of fund मतलब पैसा कहां कहां से आया था, एप्लीकेशन मतलब पैसा अभी कहां कहां पर लगा हुआ है। जब भी मैं पूछूंगा कैश या पैसा कहां है, तो पैसा हमेशा एसेट साइड में दिखाई देगा, वो कभी भी रिजर्व्स के अंदर दिखाई। बट प्रॉब्लम ये अराइज होता है कि अगर आप सारा का सारा पैसा उठा के शेयर होल्डर को आज पे कर दोगे तो कल जो क्रेडिटर को, डिबेंचर होल्डर को, प्रेफरेंस शेयर होल्डर को पेमेंट करने का टाइम आएगा, उस समय तो आप अपना हाथ खड़ा कर लेंगे कि पैसा नहीं है, हमने तो सब इक्विटी को दे दिया। इसीलिए कंपनीज एक्ट ने बोला कि एग्जिस्टिंग एसेट से जब पैसा निकालेंगे उतना ही निकाल सकते हैं जितना आपके पास बैलेंस है। कौन कौन से रिजर्व्स में? Free reserves and securities premium. मैंने वर्ड फ्री रिजर्व्स आपके साथ डिस्कस किया था। फ्री रिजर्व मतलब ऐसा रिजर्व जिसका कोई स्पेसिफिक यूज एक्ट में नहीं लिखा हुआ है, जो कोई भी काम के लिए यूज हो सकता है। जैसे example general reserve, profit and loss का बैलेंस, डिविडेंड इक्वलाइजेशन वाला रिजर्व, या एनी अदर स्पेसिफिक रिजर्व जिसका पर्पस खत्म हो चुका है। अगर कोई रिजर्व स्पेसिफिक था बट उसका काम खत्म हो गया है तो वो क्या बन जाएगा? Free reserve. तो फ्री रिजर्व मतलब जनरल रिजर्व, पीएल वगैरह, ये कोई भी काम के लिए आप यूज कर सकते हो। तो अगर Buyback में भी शेयर होल्डर को पैसा देने के लिए तुमको जरूरत पड़े तो बोला फ्री रिजर्व आप आराम से यूज कर लेना। दूसरा रिजर्व कौन सा बोला? Securities premium. Securities premium का सेक्शन था सेक्शन 52, वहां पे बोला गया था सिक्योरिटीज प्रीमियम पांच चीज के लिए यूज हो सकता है। याद है वो पांच चीज? B P D B P, bonus और Buyback. तो Buyback के लिए सिक्योरिटीज प्रीमियम का जो बैलेंस है वो आराम से यूज किया जा सकता है। तो पहला जो सोर्स बोला गया वो बोला गया फ्री रिजर्व, दूसरा सोर्स बोला गया सिक्योरिटीज प्रीमियम। आप कभी भी इनको ऐसे नहीं पढ़ोगे फ्री रिजर्व और सिक्योरिटीज प्रीमियम, आप इसको ऐसे पढ़ोगे कि Buyback के लिए जो पैसा चाहिए वो हम लोग निकाल सकते हैं आउट ऑफ एग्जिस्टिंग एसेट। मेरे पास जो कैश पड़ा है, बैंक पड़ा है, इन्वेस्टमेंट वगैरह पड़ा है जिनका कोई काम नहीं है, हम उनको बेच के Buyback का पैसा ला सकते हैं। बट ये पैसा उतना ही निकाल सकते हैं जितना मेरे पास क्या है, free reserve and securities premium में बैलेंस है। हम सारा का सारा पैसा उठा के शेयर होल्डर को एक बार में वापस नहीं दे सकते।
दूसरा आपको बोला गया out of issue of new shares और securities, out of issue of new shares और सिक्योरिटीज, ध्यान से, बट इसका एक प्रोवाइजो है। प्रोवाइजो में बोला गया नया शेयर इशू किया जा सकता है, बट जिस काइंड ऑफ शेयर्स का आप Buyback कर रहे हो सेम काइंड का इशू से Buyback नहीं हो सकता। यानी अगर मैं इक्विटी शेयर्स Buyback करने जा रहा हूं तो मैं इक्विटी शेयर नया इशू नहीं कर सकता, क्योंकि Buyback करने का सबसे पहला रीजन क्या था? मेरे को अपना लायबिलिटी कम करना है, सरप्लस कैश यूज करके रीपे करना है। अगर आपके पास सरप्लस कैश था लायबिलिटी को पे करने के लिए तो आपको नया शेयर इशू करने का दरकार होना, तो जो चीज का Buyback कर रहे हो वो चीज तो इश्यू करने कभी आपको देंगे ही नहीं। इतना छूट दिया गया, इक्विटी का Buyback करना है प्रेफरेंस शेयर इश्यू कर लो, प्रेफरेंस का करना है इक्विटी शेयर इश्यू कर लो, but same kind of share से सेम काइंड का Buyback करना अलाउड। और दूसरा वर्ड जो चेंज हुआ वो बोला गया न्यू शेयर्स और सिक्योरिटीज। देखो सिक्योरिटीज का मतलब जो एक्ट में बोला गया है ना, सिक्योरिटीज में उन्होंने दिया है जो शेयर्स आपने एम्प्लॉइज को इश्यू कर रखा है under employee stock option plan, वो सारा शेयर्स को इश्यू करके भी आप Buyback कर सकते हैं। बट इंस्टीट्यूट तुम्हारा मीन करता है securities means every kind of security including debenture. तो आप चाहो तो डिबेंचर इश्यू करके भी अपने इक्विटी शेयर्स का Buyback कर सकते हो। तो टोटल 3 सोर्सेज बताया गया, पहला सोर्स फ्री रिजर्व, दूसरा सोर्स सिक्योरिटीज प्रीमियम, तीसरा source issue of new shares और securities. However same kind of shares can not be issue to buy back the same kind of share, यानी इक्विटी शेयर का Buyback करना है तो इक्विटी शेयर नया इश्यू करना अलाउड नहीं है। प्रेफरेंस शेयर इश्यू करके पैसा लाओ Buyback करो, हमको कोई दिक्कत नहीं है, बट इक्विटी शेयर इश्यू करके आप इक्विटी शेयर का Buyback. तो सबसे पहला पॉइंट जो सेक्शन 68 ने बोला कि Buyback का पैसा कहां से लाएंगे, दो सोर्स दिया गया, एग्जिस्टिंग एसेट, अगर आपके पास सरप्लस कैश पहले से पड़ा है, अगर सरप्लस कैश कम है तो आप चाहो तो नया शेयर्स या सिक्योरिटीज इश्यू करके भी Buyback कर सकते हो। पहले बताइए फर्स्ट पॉइंट सेक्शन 68 का बात क्लियर है। अब ध्यान से, अगर आप नया शेयर्स और सिक्योरिटीज इश्यू करके Buyback करते हो कोई दिक्कत नहीं है, एक सोर्स से पैसा आया उससे दूसरे सोर्स को आपने रीपे कर दिया। बट अगर आप एग्जिस्टिंग एसेट से पैसा निकालते हो ना, तो सेक्शन 69 ने बोला आपको एक रिजर्व क्रिएट करना होगा जिसका नाम होगा कैपिटल रिडेम्पशन रिजर्व। सर ये कैपिटल रिडेम्पशन रिजर्व क्या चीज है? हुआ क्या, जब आप एग्जिस्टिंग एसेट से निकाल के पैसा शेयर होल्डर को पेमेंट कर रहे हो तो कंपनीज एक्ट के पास जितने भी क्रेडिटर्स है ना वो गए। क्रेडिटर्स ने बोला सर ये जो एसेट से पैसा निकाल के दे रही है ना कंपनी फटाफट फटाफट, ये पैसे पर पहला हक मेरा है क्योंकि हम इनके आउटसाइड लायबिलिटी होल्डर्स है, तो पहले इनको हमको पेमेंट करना चाहिए, उसके बाद इनको शेयर होल्डर को पैसा वापस करना चाहिए। बट ये लोग अभी शेयर होल्डर को पैसा दे रहे हैं, हम लोग को ये डर लग रहा है कि फ्यूचर में हमको पैसा मिलेगा भी या नहीं मिलेगा। तो कंपनीज एक्ट गया कंपनी के पास, अरे यार क्या कर रहे हो, बिना क्रेडिटर को पे किए बिना शेयर होल्डर को पैसा वापस क्यों कर रहे हो? तो कंपनीज एक्ट ने, कंपनी ने बोला सर हम रिजर्व से निकाल के पैसा वापस करें। कहां से? रिजर्व से। सर रिजर्व पे हक होता है शेयर होल्डर का, क्योंकि रिजर्व पे शेयर होल्डर का हक है तो सर हम उनको मना नहीं कर सकते पैसा देने से। तो सर आप हमको ये मत रोकिए कि हम पैसा दे ही नहीं सकते, अगर ऐसा होगा तो सर वही हो जाएगा इक्विटी शेयर के साथ कि बीच में एग्जिट ऑप्शन दे ही नहीं सकते, पहले सारा लायबिलिटी पे होगा उसके बाद शेयर होल्डर को पे करेंगे। सर Buyback तो एक एग्जिट ऑप्शन है, शेयर होल्डर अगर कंपनी से निकलना चाह रहा है तो हम उसको ऑप्शन दिए तुम शेयर वापस करो और पैसा लेके चले जाओ। तो सर ये ऑप्शन हम लोग अगर उसको दे रहे हैं और उसके फ्री रिजर्व या सिक्योरिटीज प्रीमियम जो रिजर्व है उससे उसको पैसा दे रहे हैं, तो सर क्रेडिटर को क्या दिक्कत है? रिजर्व पे तो पहला किसका होता है? <coughs> शेयर होल्डर का। कंपनी ये जाके बोला क्रेडिटर को कि यार देखो कंपनीज एक्ट वाला बोला कंपनी शेयर होल्डर उसको क्रेडिटर को कि देखो कंपनी तो बिल्कुल सही बोल रहा है कि वो जो पैसा दे रहा है रिजर्व्स के बैलेंस से निकाल के दे रहा है, तुमको इससे तकलीफ नहीं होना चाहिए। तो क्रेडिटर बोला ठीक है ये बात बिल्कुल सही है, कंपनी रिजर्व से शेयर होल्डर को पे कर सकती है, बट कंपनी को एक बात बोल दीजिए कि फ्यूचर में बार बार डिविडेंड और पैसा वापस ना करे, क्योंकि आज भी वापस कर रही है, फ्यूचर में भी फ्री रिजर्व से डिविडेंड देते जाएगी, तो मेरे लिए तो कोई पैसा ही। तो कंपनीज एक्ट बोला क्रेडिटर बिल्कुल सही बोल रहा है, आज अगर पैसा बांट दिए तो वापस सेम पैसा फ्यूचर में बांटने का जरूरत। तो कंपनी को बोला गया तुम अपना फ्री रिजर्व्स सिक्योरिटीज प्रीमियम खाली करो। क्या करो? फ्री रिजर्व्स और सिक्योरिटीज प्रीमियम खाली करो और इनका बैलेंस ट्रांसफर कर दो एक नए रिजर्व में जिसका नाम होगा CRR। इससे फायदा क्या होगा, अगर फ्री रिजर्व हो जाएगा खत्म तो कंपनी को जो डिविडेंड देने की कैपेबिलिटी है वो खत्म हो जाएगी, क्योंकि dividend can only be paid out of free reserve. जैसे ही कंपनी का फ्री रिजर्व कम होगा, कंपनी अब फ्यूचर में डिविडेंड वगैरह पैसा वगैरह वापस नहीं कर पाएगी। अगर नहीं कर पाएगी तो पैसा बचेगा और ये पैसा किसको पेमेंट करेंगे? क्रेडिटर को पेमेंट करेंगे। तो to safeguard the creditors of the company, Companies Act ने बोला कि अगर आप एग्जिस्टिंग एसेट से पैसा निकाल के Buyback करते हो, आपको अपना फ्री रिजर्व और सिक्योरिटीज प्रीमियम अकाउंट का बैलेंस खाली करके एक नया रिजर्व में डालना होगा जिसका नाम होगा कैपिटल रिडेम्पशन रिजर्व। सर ये CRR का क्या काम है? CRR का सिर्फ एक ही काम है, issue of fully paid bonus share, और कोई काम इससे कर। सर बोनस शेयर किसको इश्यू होगा? इक्विटी शेयर होल्डर को इश्यू होगा। तो सर बात तो वही पड़ा ना, आपने इक्विटी शेयर होल्डर को वापस बांट दिया। आंसर is bonus में कोई कैश का आवागमन नहीं होता है। बोनस में तो नया शेयर इश्यू किया है, उसमें तो ना कैश लिया ना कैश दिया, क्योंकि कैश को, कंपनी के कैश को हम टच नहीं कर रहे तो क्रेडिटर्स को कोई दिक्कत नहीं है। क्रेडिटर को बोल रहे हैं आपको जो करना है कीजिए, बस कंपनी का एसेट्स मत उठाइएगा, क्योंकि उस एसेट से पैसा पहले किसको मिलने वाला है? मेरे को मिलने वाला है।
तो सेक्शन 69 ने बोला अगर कंपनी Buyback करते समय एग्जिस्टिंग एसेट से पैसा यूज करती है तो उनको अपना फ्री रिजर्व और सिक्योरिटीज प्रीमियम से कुछ अमाउंट ट्रांसफर करना होगा in a new reserve called CRR। हमने पूछा कितना ट्रांसफर करना होगा, बोला जितना face value of equity share आपने Buyback किया out of free reserve and securities premium, यानी जितना फेस वैल्यू आपने Buyback किया आउट ऑफ एग्जिस्टिंग एसेट उतना आपको ट्रांसफर करना होगा कहां पे, CRR में। एक छोटा सा फॉर्मूला सिखाया था, CRR equal to face value of equity shares bought back, वहां पे सिखाया था face value of preference share redeemed minus face value of new shares issued, यहां पे हो गया face value of equity shares bought back minus face value of new shares या सिक्योरिटीज इशूड। जैसे मान लो 10 लाख का हम लोग इक्विटी शेयर, फेस वैल्यू की बात कर रहा हूं, 10 लाख का इक्विटी शेयर हम लोग Buyback करना चाहते हैं, 4 लाख का हमने प्रेफरेंस शेयर नया इशू कर दिया, तो 10 लाख में 4 लाख तो हमने कैपिटल रिप्लेस कर दिया, उसमें तो क्रेडिटर को कोई दिक्कत, एक सोर्स से लिया दूसरे उसको पे कर दिया, तो जब मैंने कैपिटल रिप्लेस कर दिया शेयर क्रेडिटर बोल रहा है हमको कोई दिक्कत नहीं है, बैलेंस जो 6 लाख हमने इंटरनल कैश से निकाल के दिया है ना, उसके लिए आपको क्या बनाना पड़ेगा, CRR। तो पहला पॉइंट कंपनीज एक्ट का सेक्शन 68 बोला सोर्सेज। अगर आप उस सोर्सेज में से एग्जिस्टिंग एसेट से यूज करते हो Buyback करने के लिए पैसा, तो फिर आपको एक नया रिजर्व क्रिएट करना होगा, कौन सा, CRR। ये कौन बोला, सेक्शन 69। तीसरा सेक्शन 68 वापस बोला बाईबैक्स करने से पहले ये चेक कर लीजिएगा कि जिन शेयर का Buyback हो रहा है वो फुल्ली पेड है या नहीं। पार्टली पेड शेयर्स को आप Buyback नहीं कर सकते, पहले उन शेयर्स को आपको फुल्ली पेड करना होगा फाइनल कॉल करके, उसी के बाद Buyback होगा, अदरवाइज Buyback. ये तीनों कंडीशन तुम सेक्शन 55 में भी पढ़े थे, रिडेम्पशन में भी हम लोग पढ़े थे, दो तो source, out of existing asset और दूसरा out of issue of new shares. फर्क क्या था मैं तुमको बोल रहा हूं, वहां पर सिर्फ एग्जिस्टिंग एसेट उतना ही यूज कर सकते थे जितना फ्री रिजर्व था, यहां फ्री रिजर्व भी यूज कर सकते हैं और सिक्योरिटीज प्रीमियम भी यूज कर सकते हैं। दूसरा, वहां पे न्यू शेयर्स वर्ड था तो चाहे इक्विटी इश्यू करो चाहे प्रेफरेंस इश्यू करो कोई प्रॉब्लम नहीं था। यहां पे पहला रिस्ट्रिक्शन है same kind of share issue नहीं कर सकते। दूसरा, यहां पे शेयर्स के साथ वर्ड सिक्योरिटीज भी दिया हुआ है तो आप कोई भी टाइप की सिक्योरिटीज इश्यू कर सकते हो, including employee stock option plan के अंडर शेयर्स या फिर डिबेंचर्स इश्यू करो तो भी कोई दिक्कत नहीं है। और दूसरा पॉइंट हमने पढ़ा था कि वहां पे भी प्रेफरेंस शेयर रिडीम करने से पहले फुल्ली पेड होने चाहिए, यहां पे भी इक्विटी शेयर Buyback से पहले फुल्ली पेड होने चाहिए। तीसरा पॉइंट पढ़ा था अगर एग्जिस्टिंग एसेट से प्रेफरेंस शेयर रिडीम किया है तो आपको CRR बनाना पड़ेगा, यहां पे भी पढ़ा कि अगर एग्जिस्टिंग एसेट से Buyback किया है तो क्या बनाना पड़ेगा। मतलब जैसा प्रोविजन सेक्शन 55 का है वैसा प्रोविजन सेक्शन 68 और 69 का है। आपको अकाउंटिंग बेसिक सीखने से पहले ये तीन पॉइंट हमेशा याद होने चाहिए, कहां कहां से पैसा दे सकते हैं, फुल्ली पेड होना चाहिए शेयर, और अगर एग्जिस्टिंग एसेट से पेमेंट किया है तो क्या बनाना पड़ेगा, CRR। देखो CRR के ऊपर शॉर्ट नोट इंस्टीट्यूट अभी तक दिया नहीं है, मेरे को लगता है कोई भी टर्म में CRR के ऊपर एक शॉर्ट नोट आएगा कि कंपनी को CRR बनाना ही क्यों पड़ता है 5 मार्क के लिए।
तो सर क्या लिखेंगे? पहले लिखेंगे कंपनी जब अपना प्रेफरेंस शेयर बाई रिडीम करता है या इक्विटी शेयर बाईबैक करता है आउट ऑफ एग्जिस्टिंग एसेट, तो सीआरआर बनाना पड़ता है। कितना बनाना पड़ता है? जितना फेस वैल्यू आपने रिडीम किया या बाईबैक किया उतना बनाना पड़ता है। क्यों बनाना पड़ता है? To safeguard the interest of creditors. आपने आज एग्जिस्टिंग एसेट से निकाल के शेयर होल्डर को पैसा दे दिया तो क्रेडिटर को डर लग रहा है कि उसका पैसा फ्यूचर में वापस आएगा या नहीं आएगा, तो वो चाहता है कि ये इंश्योर करे कंपनी की आज पैसा दे दिया तो फ्यूचर में यही पैसा वापस ना बांटे। उसको रोकने के लिए बोला गया आप अपना फ्री रिजर्व खत्म करो और सीआरआर में पैसा डालो। जैसे ही सीआरआर में वो रिजर्व का बैलेंस जाएगा फ्यूचर में आप डिविडेंड नहीं दे पाओगे। तो मेन जो मुद्दा है वो यही है कि फ्री रिजर्व को कम कर दिया जाए टू the extent आपने पैसा दिया है एग्जिस्टिंग एसेट से, ताकि फ्यूचर में सेम पैसा आप डिविडेंड के रूप में बांट ना सको। पहले बताइए ये तीनों पॉइंट क्लियर है जो हमने सेक्शन 55 में पढ़े थे, अब सेक्शन 68 और 69 में सेम पॉइंट पढ़ रहे हैं। तीनों पॉइंट क्लियर है पक्का? लिखे पॉइंट नंबर 1, कंडीशन में पॉइंट नंबर 1, प्रोविजंस में पॉइंट नंबर 1, कुछ भी आ जाएगा बट हम लोग फिक्स्ड एसेट वगैरह बेच के बाईबैक नहीं करेंगे। जो चीज बिजनेस में लगा हुआ है उसको वापस नहीं निकालेंगे। बट मान ले नॉन ट्रेड इन्वेस्टमेंट्स है, जैसे हम लोग इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं ऐसे ही किसी कंपनी का इक्विटी शेयर में एफडी में पैसा डाल के रखा हुआ है जिसका और कोई काम नहीं था, वो सब बेच के आप बाईबैक करो। हाँ वो सब कुछ आ सकता है, उसमें कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है, बट कंपनी कभी भी ऑपरेटिंग एसेट्स को बेच के बाईबैक नहीं करती है। सरप्लस कैश का मतलब ये कैश आइडल पड़ा हुआ है, या तो ये कैश बैंक बैलेंस में पड़ा होगा, कैश इन हैंड पड़ा होगा, या इन्वेस्ट वगैरह किया होगा एफडी वगैरह में, बेकार था, कोई काम नहीं आ रहा था, अब हम लोग इसको वापस करना चाहते हैं। डन। लिखे point number A, sources of buyback. Number 1, out of, लिखेंगे अकाउंट जैसे ही, अब लॉ जैसे नहीं लिखेंगे। एग्जिस्टिंग एसेट्स, लॉ में सीधा लिखा हुआ है फ्री रिजर्व और सिक्योरिटीज प्रीमियम, हम लोग वो नहीं लिखेंगे। Out of existing assets to the extent of, to the extent of, बोलो, free reserves and securities premium. ये जरूर समझिएगा कि फ्री रिजर्व और सिक्योरिटीज प्रीमियम में खुद में कुछ पैसा नहीं होता है, पैसा एसेट में रखा हुआ है जिसका बैलेंस फ्री रिजर्व रिप्रेजेंट कर रहा है। <coughs> Number 2, out of issue of new shares और securities, out of issue of new shares और securities. Note, however, same kind of shares Same kind of shares बोलो cannot be issued. Same kind of shares cannot be issued. यानी इक्विटी का अगर Buyback करना है और पैसा चाहिए तो प्रेफरेंस इश्यू करके लाइए, बट इक्विटी इश्यू करके पैसा लाना अलाउड नहीं है। ये हो गया sources of buyback. Point number B, heading दो सीआरआर, ब्रैकेट में सेक्शन 69। अकाउंट्स में वैसे काम नहीं है सेक्शन का, नंबर का काम नहीं है मेरे को। सीआरआर डैश करके लिखो। इफ, अरे क्या हो गया भाई, तुम लोग ही हंस रहा है। हाँ ठीक है, हम राहुल द्रविड़ के फैन है ना। If equity shares are bought back, test वाला, if equity shares are bought back out of existing assets, if equity shares are bought back out of existing assets, underline करें इसको। मैं जिन चीजों पे अंडरलाइन कराता हूं पक्का करे, वही चीजें गलत होती है या भूल जाते हैं। Then an amount equal to, then an amount equal to the face value of equity shares, an amount equal to the face value of equity shares so bought back, so bought back shall be transferred to, shall be transferred to a new reserve, बोलो, shall be transferred to a new reserve called CRR out of, बोलो, out of free reserves and securities premium. इस एक लाइन में तीन क्वेश्चन आंसर किया गया है। पहला, कब बनाना पड़ता है? जब आपने एग्जिस्टिंग एसेट से Buyback किया। दूसरा, कितना बनाना पड़ता है? जितना फेस वैल्यू आपने Buyback किया एग्जिस्टिंग एसेट से। तीसरा, कहां से बनाना पड़ता है? तो free reserves and securities premium से। तो इस एक ही पैराग्राफ में तीन क्वेश्चन सीआरआर के बारे में आंसर किए गए हैं, कब, कितना और कहां से बनाना पड़ता है। इसका रीजन क्या है वो मैंने एक बार बोल दिया है, to protect the interest of creditor. लिख लो नीचे रीजन ताकि एग्जाम में याद रहे, to protect the interest of creditors of company, इसके बाद इसका यूज, बोनस चैप्टर आपने पढ़ा होगा, issue of fully paid bonus share सिखाया था। बोनस शेयर में यूज हो सकता है बट बोनस कॉल में इश्यू यूज नहीं हो सकता, क्योंकि बोनस कॉल में बोनस शेयर इश्यू नहीं हो रहा है, सिर्फ आप पार्टली पेड को फुल्ली पेड कर रहे हो। तो सीआरआर एक ही चीज में यूज हो सकता है, issue of fully paid bonus share. जिसका पहले से एक्ट में बताया हुआ रहे यूज, उसको क्या बोलते हैं? उस रिजर्व को कौन सा रिजर्व बोलते हैं? Specific reserve. तो दो रिजर्व हो गया, फ्री रिजर्व और स्पेसिफिक। जिसका एक्ट यूज बता दे वो स्पेसिफिक, जिसका कोई यूज नहीं बताया हुआ वो फ्री। पहले बताइए पॉइंट बी क्लियर है? सीआरआर का फॉर्मूला हमेशा बेसिक याद रखो, CRR equal to face value of equity shares bought back, मैंने वर्ड लिखा है face value, minus face value of new shares और डिबेंचर्स इशूड। कोई भी इशू किया चलेगा। देखो डिबेंचर इशू किया मेरे को समझ में नहीं आता, ये गलत कॉन्सेप्ट है, बट तुम्हारा इंस्टीट्यूट इसको सपोर्ट करता है। गलत क्यों है, मैंने एक रीजन भी बताया था। अगर डिबेंचर इशू करके या लोन लेके Buyback करोगे तो प्रॉब्लम क्या होगा पता है? क्रेडिटर को अभी भी डर लगेगा, बोलेगा क्रेडिटर बोलेगा एसेट तो कांस्टेंट है बट खाने वाला बढ़ गया। केक वाला एग्जाम्पल, दो चीज से मेरे को डर लगता है। मान लो मेरे सामने एक केक रखा हुआ है, डन, 2 पाउंड का केक मेरे साइज के हिसाब से रखा गया है, चॉकलेट ट्रफल, कौन सा वाला चॉकलेट ट्रफल रखा गया है, किसका? वो अपना है ना कुकी जार वाला, उसका बेस्ट है चॉकलेट ट्रफल। तो वो केक रखा हुआ है, अभी मैं खाने जा रहा हूं, मेरे को दो टाइप का डर है। पहला डर, मेरे से पहले कोई आके हाथ ना मार ले, इस केक पे पहला हक मेरा है। अगर मान लो तुम लोग आ गए क्लास में और तुम आके हाथ मारोगे तो मेरा हिस्सा कम हो जाएगा कि नहीं? दूसरा, मेरे साथ आके कोई और खड़ा ना हो जाए, मेरे पीछे अगर तुम खड़े हो कि अविनाश भैया आप पेट भर लीजिए फिर हम खाएंगे, तब हमको कोई डर नहीं है, क्योंकि जब तक मेरा काम नहीं होगा तब तक हम तुमको लाके। तो जब शेयर इश्यू कर रहे हो तो क्रेडिटर को डर नहीं है, क्योंकि शेयर होल्डर क्रेडिटर के पीछे खड़ा रहता है लिक्विडेशन में। लिक्विडेशन के टाइम क्रेडिटर बोलेगा शेयर होल्डर तुम पीछे जाके खड़े रहो, जब तक मेरा पैसा नहीं मिलेगा तब तक मत आना पैसा लेने। बट अगर मान लो क्रेडिटर के साथ एक और क्रेडिटर आके खड़ा हो गया, तो क्रेडिटर ये नहीं बोलेगा पीछे जाके खड़ा रहो, दोनों साथ में खड़े हैं, पैसा मिलेगा बांटेंगे, कम पड़ गया तो जितना जितना है उतना उतना बांट के ले जाएंगे। ऐसा नहीं है पहले तुमको मिलेगा बाद में हमको मिलेगा। तो हमेशा दो चीज का डर हो गया। पहला डर, तुम अगर एसेट से पैसा दे दिए तो एसेट ही नहीं बचेगा, तो हमको कहां से मिलेगा। दूसरा डर, तुम अगर डिबेंचर या लोन लेके पैसा दिए हो, एसेट तो इफेक्ट नहीं हुआ, बट मेरे साथ आके एक आदमी खड़ा हो गया जो यही केक खाने के लिए तैयार है मेरे साथ, तो अब मेरे को डर लग रहा है कि मेरे को मेरे हिस्से का केक मिल पाएगा या नहीं।
तो यही चीज डिबेंचर इश्यू भी अलाउड नहीं होना चाहिए था, बट इंस्टीट्यूट अपने सम में इसको अलाउ करता है। मैंने प्रेफरेंस शेयर में तो प्रोहिबिट किया था, वहां सिर्फ शेयर्स इश्यू होगा, वहां डिबेंचर को अलाउ नहीं करते। यहां पे इंस्टीट्यूट शेयर और डिबेंचर दोनों यूज करता है। क्यों? क्योंकि इंस्टीट्यूट बोलता है वर्ड लिखा हुआ है सिक्योरिटीज। क्या वर्ड लिखा हुआ है? सिक्योरिटीज। एक्चुअली एक्ट को अगर पढ़ते हैं तो इंटेंट हमेशा पहले रहना चाहिए, वर्ड्स हमेशा सेकेंडरी होता है। बट इंस्टीट्यूट ने वर्ड को पहले रखा, इंटेंट को सेकेंडरी कर दिया। इंटेंट कभी भी यही नहीं था कि सीआरआर का इंटेंट हमेशा था टू सेफगार्ड the creditor. तो इंटेंट के हिसाब से यहां डिबेंचर आना नहीं चाहिए, बट लॉ में लिखा हुआ है सिक्योरिटीज वर्ड, तो इंस्टीट्यूट इंटरप्रेट कर रहा है कि डिबेंचर भी इशू किया जा सकता है। तुम्हारे लॉ के टीचर ज्यादा अच्छे से बता पाएंगे इसको, वो ज्यादा सक्षम रहेंगे इसमें। हाँ, नंबर सी,
और ऐसा इशू होने से तो इक्विटी शेयर भी डरेगा ना, मतलब जो इक्विटी शेयर होल्डर है, क्योंकि अब ईपीएस गिरने का चांस है, क्योंकि फिक्स चार्ज बढ़ रहा है।
वो तो ठीक है, बट इक्विटी शेयर होल्डर को तो पैसा वापस मिल रहा है ना, जो पैसा लेके जा रहा है उसको कहें का डर, जो बचा हुआ है उनको डर लगेगा, जो बचा हुआ है उनको डर लगेगा, बट जो चला गया उसको तो कोई डर नहीं है ना। मेन पहले कौन है जिसको संभालना है? क्रेडिटर को। इक्विटी शेयर होल्डर को तो मेरा ऑब्लिगेशन एकदम लास्ट में आएगा, तो हमको टेंशन लेने का जरूरत नहीं है as a company. But creditor को मेरे को पैसा टाइमली चुकाना पड़ेगा, तो उसके लिए हमको अपना पैसा बचा के रखना पड़ेगा। Number C, the equity shares being bought back must be, बोलिए कुछ, must be fully paid up, must be fully paid up. अगर पार्टली पेड है तो पहले क्या करोगे? फाइनल कॉल करके फुल्ली पे करेंगे, फिर इक्विटी शेयर का बाईबैक स्टार्ट होगा। बिना फुल्ली पे किए बाईबैक नहीं हो सकता। अभी मैंने सिर्फ 3 पढ़ाए हैं, 3 थोड़ा बाद में पढ़ाएंगे कल की क्लास में। आज ये 3 से मेरा आज का काम कंप्लीट हो जाएगा। जो जर्नल वगैरह कराना है, सम्स कराना है, वो आज हो जाएगा। तीनों कंडीशन क्लियर है। पहला, कहां से पैसा निकाल सकते हैं? एग्जिस्टिंग एसेट या नया शेयर सिक्योरिटीज इश्यू करके। दूसरा, अगर एग्जिस्टिंग एसेट से दिए तो क्या बनाना पड़ेगा? सीआरआर। तीसरा, फुल्ली पेड होगा तो ही बाईबैक अलाउड है, पार्टली पेड है तो पहले फुल्ली पेड करो और उसके बाद बाईबैक करना। ये लर्न हो जाना चाहिए क्योंकि सेम चीज आपको रिडेम्पशन ऑफ प्रेफरेंस शेयर्स में भी पढ़ाया हुआ है। डन। पॉइंट नंबर 6, इसके बाद क्वेश्चंस करेंगे, आइए फटाफट। पॉइंट नंबर 6 लिखें, जर्नल एंट्रीज। जर्नल एंट्रीज आप लिख सकते हैं ब्रैकेट में same as redemption, same as redemption of preference share, ताकि दो बार लर्न ना करना पड़े।
मैं एक बार आपको याद दिलाता हूं किस तरीके से जर्नल एंट्रीज किया करते थे। एंट्री आपको सारा आता है, मैं पूछूंगा आप बिल्कुल करेक्ट करेक्ट बताएंगे, आपको एक भी सिखाने का जरूरत नहीं है। सबसे पहले जिस दिन कंपनी ने रेजोल्यूशन पास किया, डिक्लेयर किया कि Buyback करेंगे, तो कंपनी को Buyback प्राइस ड्यू करना होगा कि हमको शेयर होल्डर को अब पैसा देना है। जब कंपनी Buyback प्राइस ड्यू करेगी, कंपनी बोलेगी मेरा अब इक्विटी शेयर कैपिटल खत्म होने जा रहा है क्योंकि हम उसको कैंसिल कर देंगे, तो equity share capital account debit. अगर फेस वैल्यू पे ही Buyback किया तो कोई दिक्कत नहीं है, बट आपको पता है Buyback किस हिसाब से करते हैं, मार्केट प्राइस के हिसाब से, तो हो सकता है फेस वैल्यू से कुछ ज्यादा देना पड़ जाए, जिसको हम लोग बोलेंगे प्रीमियम। क्या बोलेंगे? प्रीमियम। पहले बोलते थे premium on redemption of preference share, अब बोलेंगे प्रीमियम ऑन Buyback. क्या बोलेंगे? Premium on buyback. अगर आप ज्यादा पर Buyback कर रहे हो फेस वैल्यू से ऊपर, तो जो एक्स्ट्रा दे रहे हो वो कंपनी के लिए लॉस है। क्या है? लॉस। 10 रुपया का कैपिटल दिख रहा है बैलेंस शीट में, पेमेंट कर रहे हो 25 रुपया करके, तो 15 रुपया एक्स्ट्रा दे रहे हो, वो तुम्हारे लिए क्या है? लॉस। वो लॉस को हम लोग बोलते हैं premium on buyback. Loss होने से हम लोग उसको क्या करेंगे? डेबिट। तो equity share capital account debit, premium on buyback account debit. ये सारा पैसा किसको देना है? इक्विटी शेयर होल्डर को, तो टू इक्विटी शेयर होल्डर, और वो मेरा क्रेडिटर बन गया कि हमको अब उसको पैसा देना है। अब पैसा देने के लिए पैसा इकट्ठा भी तो करना होगा। अगर कंपनी ऐसी है कि उसके पास पहले से बहुत सारा कैश और बैंक बैलेंस है, तब तो हमको ये अलग से करने का जरूरत नहीं। बट मान लो कंपनी के पास कैश बैंक बैलेंस कम है, तो वो या तो कुछ सरप्लस इन्वेस्टमेंट वगैरह सेल करे या कुछ नया शेयर्स डिबेंचर्स इश्यू करे। अगर इन्वेस्टमेंट सेल करेंगे तो उसकी एंट्री क्या होती है? Bank account debit to investment. जो भी डिफरेंस होगा वो कहां चला जाएगा? पीएल में चला जाएगा, नॉर्मल है एकदम। अगर नया शेयर्स इश्यू करेंगे तो bank account debit to preference share capital, equity share मत बोलो, bank account debit to preference share capital या डिबेंचर। अगर शेयर प्रीमियम पे इश्यू किया है तो टू सिक्योरिटीज। तो अगर हमको पैसा पहले से मेरे पास बहुत सारा है कैश बैंक बैलेंस, तो अलग से कुछ करने का जरूरत नहीं। बट अगर मेरे पास कैश बैंक बैलेंस कम है तो हो सकता है हमको कुछ इन्वेस्टमेंट वगैरह सेल करना पड़े या कोई नया शेयर्स वगैरह इश्यू करना पड़े। जैसे ही मेरे पास पैसा आएगा मैं शेयर होल्डर को क्या करूंगा? पेमेंट करूंगा। अगर इक्विटी शेयर होल्डर को पेमेंट करना है क्रेडिटर को, तो journal entry equity share holder account debit to bank, हमने उसको पेमेंट करके खत्म कर दिया। प्रीमियम मेरा लॉस था तो उसको अब क्या करना होगा? राइट ऑफ करना होगा। प्रीमियम राइट ऑफ होगा दो जगह से, सिक्योरिटीज प्रीमियम या फ्री रिजर्व। मेरा क्वेश्चन, पहले किसको यूज करेंगे? Securities premium. एक चीज सिखाया था, जब भी रिजर्व यूज करने का बात आए हमेशा पहले स्पेसिफिक रिजर्व को यूज करोगे। क्यों? क्योंकि उनके जो यूजेस है वो लिमिटेड है। अगर लिमिटेड यूजेस है तो जब भी उसका काम है उसको यूज करके खत्म कर दो, फिर अगर और जरूरत पड़े तो किसको यूज कर लेना? फ्री रिजर्व को। तो हम लोग securities premium free reserve use करके किसको राइट ऑफ कर देंगे? Premium on buyback. और लास्ट काम बचता है सीआरआर बनाना। अगर आपने एग्जिस्टिंग एसेट से Buyback किया है तो आपको सीआरआर बनाना पड़ेगा। कहां से बनाना है? सिक्योरिटीज प्रीमियम या फ्री रिजर्व। तो जर्नल एंट्री बोल, securities premium free reserve account debit to CRR। तो जैसा पढ़ाया था सेम टू सेम कहां पे?
रिडेम्पशन में। यहां पर भी वही बातें बोल रहा हूं, सिर्फ एक फर्क है, वहां सिक्योरिटीज प्रीमियम यूज करने मना किया था, यहां सिक्योरिटीज प्रीमियम खुल के यूज करो, कोई मना ही नहीं है, क्योंकि बाईबैक के लिए सिक्योरिटीज प्रीमियम को फ्री रिजर्व माना जा सकता है। क्या माना जा सकता है? आपने जब सेक्शन 68 पढ़ा तो वो क्या बोला, सोर्सेज में एक सोर्स क्या था, सिक्योरिटीज प्रीमियम। तो जब भी आपको बाईबैक में रिजर्व्स की दरकार पड़े, आप आराम से सिक्योरिटीज प्रीमियम वाले रिजर्व को यूज करो, कोई टेंशन का बात नहीं है। 99.99% जो भी कंपनी बाईबैक करती है ना, कभी भी नया शेयर इश्यू नहीं करती है, क्योंकि हमने बोला बाईबैक तभी करना चाहिए जब आपके पास क्या है, सरप्लस कैश है। तो अगर आपके पास सरप्लस कैश है ही है तो आप माथे में नया लाइबिलिटी बांध के थोड़ी बाईबैक करेंगे, जरूरी थोड़ी है करना, ये तो वॉलंटरी है, इच्छा है तो करो, नहीं तो सरप्लस कैश है तो करना चाहिए, नहीं तो नहीं करना चाहिए। तो कोई भी कंपनी नया शेयर या डिबेंचर्स इश्यू करके कभी भी बाईबैक, उससे उसके प्राइस पे एडवर्स इफेक्ट पड़ता है। लोगों को लगता है कि कंपनी ने लोन लेके अपना डिबेंचर शेयर्स को बाईबैक किया है, तो लोन लेने के कारण अब इंटरेस्ट बढ़ जाएगा तो फ्यूचर का प्रॉफिट गिरने लगेगा। जो बोल रहा था वो बिल्कुल बात सही था, शेयर होल्डर्स पर एडवर्स इंपैक्ट होता है इस चीज का। इसीलिए कभी भी आप देखोगे रियल लाइफ में कोई भी कंपनी नया शेयर डिबेंचर इश्यू करके बाईबैक नहीं करती है, जो भी करती है इंटरनल एसेट से करती है, नया शेयर डिबेंचर्स कभी भी इश्यू नहीं होता है। तो ये सीक्वेंस जो तुमको सिखाया था रिडेम्पशन में, सेम सीक्वेंस, एक बार सीक्वेंस शॉर्ट में बोल रहा हूं सुन। ड्यू करना, फिर इकट्ठा करना पैसा, इकट्ठा होने के बाद पेमेंट कर देना, लॉस को राइट ऑफ कर देना और सीआरआर बना लेना। टोटल 5 स्टेप है जिसको यूज करके आपको बाईबैक का अकाउंटिंग करना है। तो मैंने सेम एज रिडेम्पशन इसलिए लिखा है क्योंकि रिडेम्पशन के जैसा ही एंट्री सेम टू सेम अपने को बाईबैक में कर पाएंगे आप। 5 से 10 मार्क का क्वेश्चन ऑलमोस्ट हर टर्म में पूछ लेता है, आपको दे देता है और बोलता है एंट्रीज करके दो। अभी क्वेश्चन दिखाएंगे आप, एक एक मिनट में सारा क्वेश्चन कंप्लीट कर देंगे। चलिए लिखते हैं। एंट्री नंबर 1, मैं ये पॉइंट लिखवा रहा हूं, कभी दरकार पड़े यूज कर लेना। If equity shares to be bought back are partly paid, तो क्या करना, then make them fully paid, then make them fully paid by making a, बोलो, फाइनल कॉल। फाइनल कॉल वगैरह का एंट्री तो आप लोग को आता ही होगा, call to capital, bank to call, basic entries. Number 2, buyback price due. Buyback price due, आपने बाईबैक का रेजोल्यूशन पास कर दिया, आप कंपनी के ऊपर ऑब्लिगेशन आ गया कि उसको पैसा देना पड़ेगा शेयर होल्डर्स को। Buyback price due, journal entry, equity share capital account debit. Capital हमेशा कौन सी वैल्यू पे? Face value.
अगर एक्स्ट्रा देना पड़ रहा है तो premium on buyback account debit. Securities premium issue करते समय आता है, पेमेंट करते समय नहीं। Premium on buyback account debit to equity share holders account. Premium on buyback आप पूरा लिखे, हाँ, to equity share holders account. मान लो 10 रुपए का शेयर है, 25 पर बाईबैक हो रहा है, तो ये 10 रुपया, ये 15 रुपया और टोटल देना है 25 रुपया। Securities premium is a reserve, this is a loss, this has to be written off using reserves. <coughs> उस समय नहीं करना चाहिए, वो पीएल से राइट ऑफ होता है। हो सकता है अगर आपका मार्केट में प्राइस ही बहुत कम चल रहा है, बट वैसी कंपनी बाईबैक करने के हालत में नहीं होती। जो कंसिस्टेंटली लॉस इनकर कर रही है उसका क्या औकात कि वो कैसे कैसे कर लेगी सर, रिजर्व्स ही नहीं है उसके पास। Number 3, gathering funds for redemption. Gathering funds for redemption नहीं, फॉर बाईबैक। दो जगह से, एक हो गया सेल ऑफ इन्वेस्टमेंट्स, एक हो गया इश्यू ऑफ न्यू शेयर्स और debentures. Issue of new shares और डिबेंचर्स। इन्वेस्टमेंट सेल का एंट्री, बैंक अकाउंट डेबिट। आपको सारा एंट्री पहले से आता है तो खुद से करना चाहिए हमेशा। बैंक टू इन्वेस्टमेंट, और जो भी लॉस या प्रॉफिट होगा वो पीएल में। लॉस हुआ तो पीएल डेबिट, प्रॉफिट हुआ तो पीएल क्रेडिट। लॉस हुआ तो पीएल डेबिट, प्रॉफिट हुआ तो पीएल क्रेडिट। अगर नया शेयर इश्यू किया तो bank account debit to equity नहीं, प्रेफरेंस शेयर कैपिटल या डिबेंचर्स। प्रीमियम पे इश्यू किया तो टू सिक्योरिटीज प्रीमियम। ये एंट्री आपको देखने नहीं मिलेगा इस चैप्टर में, बहुत कम देखने मिलेगा, 10 में शायद एक क्वेश्चन में मिल जाए, वो भी नहीं मिलेगा, क्योंकि रियल लाइफ में कभी भी नया शेयर इश्यू करके बायबैक होता नहीं। एग्जिस्टिंग सरप्लस है तो ही करना चाहिए, नहीं तो नहीं करना चाहिए। Next number 4, payment to equity share holders. एकदम सेम एंट्रीज है, अलग से लर्न करने का चाप मत लीजिएगा। दो क्वेश्चन कराएंगे आपको सीक्वेंस के साथ लर्न हो जाएगा। Payment to equity share holders, entry बोलो। Equity share holders account debit to bank. Liability का पेमेंट कर दिया तो लायबिलिटी टू बैंक।
Number 5, premium on buyback written off, loss को राइट ऑफ करना है। बोलो क्या क्या यूज करोगे? सिक्योरिटीज प्रीमियम अकाउंट डेबिट, पहले हमेशा ये, फिर फ्री रिजर्व्स अकाउंट डेबिट जिसमें GRPL वगैरह है, to premium on buyback, loss write off कर दिया, लॉस राइट ऑफ कर दिया। और लास्ट क्या बनाना पड़ता है? Creation of CRR, creation of CRR। Premium भी यूज हो सकता है, फ्री रिजर्व्स भी यूज हो सकता है, प्रीमियम भी यूज हो सकता है, फ्री रिजर्व भी यूज हो सकता है। जो लिखा वो आप लिखेंगे हिंदी में। प्रोविजन में डिफरेंस है, इसीलिए ये अकाउंटिंग डिफरेंस अराइज हो रहा है। ये बाईबैक का फर्स्ट पार्ट कंप्लीट होता है, जहां पे हमने बाईबैक के बारे में समझा, ट्रांजैक्शन को समझा, रीजन समझे और कंडीशंस ऑफ कंपनीज एक्ट को थोड़ा सा समझा। सेक्शन 68 बहुत बड़ा सेक्शन है, अराउंड 2021 या 2021 नहीं तो 15-16 कंडीशंस तो पक्का ही होगा उसमें, बहुत बड़ा सेक्शन है वो। हम लोग के सारा काम का नहीं है, मेरे लिए टोटल 5 कंडीशंस काम का है, बैलेंस सारा आपके लॉ में आएगा। 2 मैंने सिखा दिया, 3 कल सिखाऊंगा। पहले बताइए यहां तक बात ठीक है क्या? चलिए हम लोग कुछ क्वेश्चंस करते हैं, जल्दी छुट्टी दे देंगे आज, जल्दी छुट्टी हो जाएगा, बाईबैक जल्दी खत्म हो जाएगा अभी। हाँ, शादी के बाद क्या हो जाएगा? चलिए, हाँ हम भी वही बात कर रहे थे और होना ही। आ जाइए पेज 6 क्वेश्चन 14।
मेरे जैसा सीधा आदमी से तुम लोग ऐसा बात करने में बिल्कुल शर्म नहीं आता है। आप ही से सीखा है, ये तो बदनाम करके छोड़ेगा, क्या होगा।
अभी आपकी तरह ही सीधा बात।
मतलब करो सब कुछ तुम लोग और फिर नाम पूरा ढिंडोरा मेरा है ना।
हम लोग
हाँ,
इतने शरीफ है आप, ऐसे हम लोग
बच्चा बोल रहा कुछ किए ही नहीं आज तक। क्वेश्चन आइए आइए, क्वेश्चन 14, चलो पढ़ाई करते हैं, तुम लोग बदनाम है। KG limited furnishes the following summarised balance sheet as at 31 March 2013। Company है केजी लिमिटेड, बैलेंस शीट दिया हुआ है। एक बार बैलेंस शीट फटाफट रीड करें, कोई ऐसा वर्ड जो आपको ना समझ में आए बताइएगा। रीड करते समय नंबर ऑफ इक्विटी शेयर्स निकालने की कोशिश करें। 1200 लाख का कैपिटल है, या बोलो 1200 का कैपिटल है, 10 रुपए का शेयर है, तो नंबर ऑफ शेयर्स 120, 120 लाख शेयर्स। Securities premium, कुछ बोलिए, बाईबैक के लिए, बाईबैक के लिए फ्री या not free? Buyback के लिए free. General reserve free. CRR not free, ये सिर्फ बोनस के लिए यूज हो सकता है। PL free. Debenture, trade payable, other current liability, ठीक है, इधर हटाओ। Machinery, investment, inventory, trade reserve, cash at bank और फर्नीचर, ठीक है। आगे, On 1 April 2013, the company announced the buyback of 25% of its equity shares. ध्यान से, कितना शेयर्स तुमने बोला था? 120। 120 का 25% 30 लाख। 30 लाख शेयर कंपनी बायबैक करना चाहता है, 30 लाख शेयर्स कंपनी बायबैक करेगा। कितने रुपए में? सुनना, 10 रुपए का शेयर 15 में बायबैक होगा, 5 का प्रीमियम। आगे, for this purpose it sold all of its investment for 75 lakh. उसको पैसा चाहिए था तो उसने पता है क्या किया, सारा इन्वेस्टमेंट बेच दिया। एक बार इन्वेस्टमेंट का बुक वैल्यू देखो, 74, बेचा कितने में? 75 में, तो 1 लाख का प्रॉफिट। आगे चलते हैं। On 5th April the company achieved the target of buyback. 5th April तक buyback complete. On 30th April the company issued, ध्यान से, one fully paid up equity share of rupees 10 by way of bonus for every fully paid equity shares held by the equity shareholders. Company ने क्या किया है, बायबैक करने के बाद बोनस दिया है अपने शेयर होल्डर को। एक बात बताना, बायबैक करने के बाद 120 शेयर रहेगा कि 90 हो जाएगा? 90, क्योंकि 120 में 30 को तो आपने रीपे करके खत्म कर दिया, तो 90 शेयर्स बचे। आपने बोनस दिया 1:4, 1 फॉर एवरी 4 को हम लोग क्या बोलते हैं, 1:4। तो बताइए बोनस शेयर कितना देना पड़ेगा?
22.5 लाख शेयर्स, यानी 225 का आप बोनस इश्यू करोगे। कितने का? 225। आगे चलते हैं। You are required to pass necessary journal entries for the above transaction and prepare balance sheet of KG Limited after bonus issue of share. दो काम करने बोला, जर्नल और बैलेंस शीट। सुन, कंपनी का बैलेंस शीट है, ऐसे बना सकते हैं कि टी फॉर्म की शेड्यूल 3 ऐसे बनाना अलाउड? पहले ही बोल रहा हूं, कंपनी है क्वेश्चन में और बैलेंस शीट बनाने बोले तो चाहे कैसा भी वो दिया हो, तुमको हमेशा शेड्यूल 3 बनाना है। तुम ये टी फॉर्म यूज, पहला क्वेश्चन में हम लोग शेड्यूल 3 पूरा यूज करके बनाएंगे क्योंकि आपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट वाला चैप्टर पढ़ लिया। सेकंड क्वेश्चन एंड ऑनवर्ड्स इसमें टाइम वेस्ट करने का जरूरत नहीं है, हम लोग बुक में ही लिख लेंगे कि कैसे फिगर चेंज होगा और बैलेंस शीट टोटल क्या होगा। बार बार एक ही चीज करने से कोई वैल्यू एडिशन होने वाला नहीं है। तो चलिए क्वेश्चन 14 को हम लोग अच्छे से बनाएं। क्वेश्चन 14, ये 10 मार्क का क्वेश्चन है एग्जाम के लिए। पहले journal, page number 6, question number 14। Company का नाम केजी लिमिटेड, जर्नल, ये मेरा कंपनी नहीं है, मेरा होता तो क्विंटल लिमिटेड होता। आइए छोड़िए, साइंटिफिक जोक था। हाँ, और फ्यूचर कंपनी है क्या? Thank you so much. मेरा कम हो जाएगा कि किसी और का बात कर रहा है? ओ, तब ठीक है, आइए बाद में बात करेंगे इस बात पे, हमको ये सब समझ में नहीं आता है। रुपीज इन लैक्स, थोड़ा ऐसा बात बोला करो जो सिंगल मीनिंग कैरी करे। हाँ, equity share capital account debit, ध्यान से रुपीज इन लैक्स लिख दिया, अब एक एक जीरो लिखने का जरूरत नहीं है, वैसे ही जैसा दिया हुआ क्वेश्चन में वैसे ही लिखेंगे। कितना शेयर Buyback करना है? 30 लाख। हर शेयर का फेस वैल्यू 10, हमेशा ब्रैकेट में लिखा करो, कंपनी के चैप्टर में हमेशा लिखना चाहिए, बहुत सारा डिफरेंसेस आ जाता है, नहीं तो गलती हो जाता है। क्या कुछ प्रीमियम दे रहे हैं? तो premium on buyback account debit 5 रुपया करके, 30 लाख इंटू 5 150। तो टोटल बताओ कितना पेमेंट करना है? 450 पेमेंट करना है, 450 पेमेंट करना है। क्या पैसा इकट्ठा करने के लिए हमको कुछ करना पड़ा? इन्वेस्टमेंट बेचना पड़ा। चलिए इन्वेस्टमेंट बेचने का एंट्री करें। नैरेशन अगर आपको लिखना है ना, बीइंग Buyback प्राइस ड्यू या बीइंग Buyback डिक्लेयर्ड या being the shares bought back, कुछ भी लिखना है वो आप लिख सकते हैं। नैरेशन एग्जाम में लिखना चाहिए। हाँ, बताइए next entry, bank account debit, कितने में बेचा? 75। टू इन्वेस्टमेंट्स, कितने का इन्वेस्टमेंट? 74। तो 1 रुपए का क्या हो गया? प्रॉफिट। बीइंग इन्वेस्टमेंट सोल्ड, एकदम शॉर्ट में नरेशन, नरेशन लिखने में एग्जाम में भी टाइम वेस्ट ना करें, लिखना पड़ेगा बट बिल्कुल शॉर्ट में। Being investment sold. Next, पैसा दे दिया, एंट्री बोलो, equity share holders account debit to bank. पैसा देना है दीदी, लेना नहीं है, हमेशा लेने का नहीं सोचते पैसा। अब तो हम कुछ ही नहीं बोले थे सच में, हम ग्रीड का बात कर रहे थे। चलो दिल तो बच्चा है जी। अब नेक्स्ट, पैसा दे दिए, नेक्स्ट पोरोप्स राइट ऑफ, पीओबी भी राइट ऑफ करेंगे। चलिए किसको यूज करें? सिक्योरिटीज प्रीमियम है 150 रुपए का, हाँ, तो securities premium account debit to premium on buyback 150 use कर लिया। बताइए नेक्स्ट क्या करना होगा? सीआरआर। अब एक बात पूछ रहा हूं, कितने का कैपिटल बायबैक हुआ? कितने का कैपिटल बायबैक हुआ? कैपिटल 300 लाख, 300 लाख। क्या कोई नया शेयर इश्यू हुआ? नहीं हुआ। तो सीआरआर कितना बनाना पड़ेगा? पूरा 300 लाख, क्योंकि आपने कोई नया शेयर इश्यू ही, सीआरआर 300 लाख बनाना है। देखो तुम्हारे पास कौन कौन से रिजर्व्स है। Securities premium 25, general reserve 265, तो हो गया 290, और 10 रुपया कहां से? पीएल से निकालना पड़ेगा। बोल बाबू क्या बोल रहा था? अगर नया इश्यू कर देते, मान ले प्रेफरेंस शेयर इश्यू कर देते 50 लाख का, तो 300 माइनस 50, 250 लाख का सीआरआर बनता। तो हम लोग अगर नया शेयर इश्यू करके कैपिटल को रिप्लेस कर दे तो फिर उतना सीआरआर बनाने का जरूरत नहीं है, बैलेंस का सीआरआर बनाना पड़ता है। यहां पे क्योंकि कुछ भी इश्यू नहीं किया है, तो जितना आपने कैपिटल रिडीम किया या बाईबैक किया पूरा का पूरा एग्जिस्टिंग एसेट से किया है, तो आपको 300 लाख का क्या बनाना पड़ेगा? सीआरआर। चलिए सिक्योरिटीज प्रीमियम अकाउंट डेबिट, ध्यान से 25 ही है हमारे पास। जनरल रिजर्व अकाउंट डेबिट 265, और कितना चाहिए? 10। PL account debit balancing figure 10 to CRR, कितना का बनेगा? 300। क्योंकि हमने कोई नया शेयर इश्यू नहीं किया, पूरा फेस वैल्यू का सीआरआर बनाना पड़ेगा।
तो being CRR created, being CRR created, ये तो Buyback का एंट्री हुआ। आगे क्या करना है? बोनस का एंट्री। चलिए बोनस 30 अप्रैल, पहले डिक्लेयर किया बोनस। बोनस डिक्लेयर कहां से करते हैं? रिजर्व से। कौन सा रिजर्व यूज करते हैं? सीआरआर। सीआरआर अकाउंट डेबिट। कितने का बोनस है रे? 225। कैसे? 900 इंटू 1/4, 1200 में से 300 चला गया, Buyback कर लिया, तो 900 के ऊपर 1/4। सीआरआर है क्या इतना? यही दिख रहा है 300 और भी है बैलेंस शीट में। To bonus to share holders, CRR account debit to bonus to share holders. पहले डिक्लेयर करते हैं, बीइंग बोनस डिक्लेयर्ड, तो हमने उसको सेट असाइड कर लिया। अब इश्यू करो, bonus to share holder account debit, किसको देना है? क्या देना? Equity share, to equity share capital 225। Sir real life में क्या Buyback के बाद बोनस होता है? Answer is yes. TCS का देखे आप, देखे Buyback किया, उसके एक महीने के बाद, 1.5 महीने के बाद वापस बोनस इश्यू करके अपनी इक्विटी का जो नंबर ऑफ शेयर्स था वो वापस बढ़ा लिया। तो रियल लाइफ में बोनस शेयर इश्यू किया जाता है Buyback के बाद, ताकि सीआरआर जो बेकार का रिजर्व है उसको यूज किया जा सके, उसको रख के कोई फायदा नहीं है। नहीं, पैसा तो लेने के लिए नहीं बेचे ना आपने। अगर पढ़ा है तो ये पढ़ा होगा 6 महीना तक नया शेयर इश्यू नहीं किया जा सकता except for bonus, conversion, employee stock option plan etcetera, वो सब में इश्यू हो सकता है, बट आप नया शेयर पैसा के लिए इश्यू नहीं कर सकते 6 महीने का सेम काइंड ऑफ शेयर्स, तो वो प्रोहिबिटेड है। यूज कर लेते, मान लो हमको यहाँ पे 150 चाहिए होता, मेरे पास 140 होता, तो 140 प्रीमियम, 10 रुपया जनरल रिजर्व से। डन। ये सारा प्रिंसिपल सेम है बिल्कुल, तुमको जितना चाहिए रिजर्व्स यूज करते जाओ सीक्वेंस में, अपने आप निकालते जाओ, कोई दिक्कत नहीं है। डन है यहाँ पे पक्का। बैलेंस शीट बनाना है हम लोग को। बैलेंस शीट शेड्यूल 3 याद है क्या? दो साइड होता है, इक्विटी लाइबिलिटीज और एसेट्स। इक्विटी लाइबिलिटीज में तीन मेन चीज, share holder fund, non current liability, current liability. Asset में दो चीज, non current asset, current asset. बाद बाकी सब याद आ जाएगा। लिखे KG limited balance sheet.
As on 30 April 2013, bonus के बाद पर्टिकुलर्स अमाउंट रुपीज, रुपीज लैक्स में दिया हुआ है ना। हम लोग नोट नहीं भी बनाए तो चलेगा, क्योंकि नोट बनाते बनाते जितना टाइम आप डिवोट करोगे उतना टाइम में पेपर का बेल बज जाएगा, कंप्लीट हो जाएगा। तो हम लोग नोट्स हमेशा बैलेंस शीट के फेस पर ही जितना थोड़ा बहुत बनाना होगा बना देंगे, अलग से नोट्स टू अकाउंट्स बनाने का जरूरत नहीं है। बनाना भी है तो दो मेन चीज है उसी का बनाना, एक कैपिटल और दूसरा रिजर्व्स, और बाद बाकी चीज का ये सब चैप्टर में बनाने का जरूरत नहीं है। मैं यही बना देता हूं फेस पर। मार्केट वैल्यू कम हो जाएगा शेयर्स का, नहीं, 1/4 है ना, तो उसी रेशियो में पहले जो 4 शेयर का वैल्यू था वही शेयर 5 शेयर का वैल्यू हो जाएगा, 4/5 हो जाएगा प्राइस, 4/5 पे हो जाएगा प्राइस। इक्विटी एंड लायबिलिटीज, सबसे पहले आता है बताओ क्या, शेयर होल्डर्स फंड। सबसे पहले क्या आता है, शेयर कैपिटल। एक ही टाइप का कैपिटल है, ध्यान से बताना कितना शेयर्स, ध्यान से शेयर्स अच्छे से बताओ मेरे को। फिर 22.5 और आ गया ना, 112.5, 120 minus 30 plus 22.5, 112.5 lakh equity shares of rupees 10 each, ये हो गया 1125, 1125। 120 में से 30 बाई बैक किया तो कितना बचा 90, फिर बोनस दिया 22.5 तो हो गया 112.5। इसके बाद रिजर्व्स एंड सरप्लस, ध्यान से, हड़बड़ी नहीं। प्रीमियम खत्म हो गया, लिखने की जरूरत नहीं है। जनरल रिजर्व खत्म हो गया। सीआरआर, ध्यान से ध्यान से, पहले 200 था, 300 आया, 225 यूज किया, 275, 200 पहले से था, 300 अभी बनाया Buyback के समय और 225 बोनस में यूज कर लिया। प्रॉफिट एंड लॉस, ध्यान से, 170 प्लस 1 माइनस 10, 1 लाख इन्वेस्टमेंट का प्रॉफिट, भूलना नहीं है, भूल जाते हैं बच्चे। इन्वेस्टमेंट बेचा था तो 1 लाख रुपए का प्रॉफिट हुआ था, तो 170 प्लस 1 माइनस 10, एग्जाम में टाइम बचाने के लिए ऐसे लिखना पड़ता है, otherwise you won't have time to complete your paper. Institute भी इतना वो जानता है कि इतना हम नहीं कर सकते कि हर चीज का नोट बनाए वो। नॉन करंट लायबिलिटी बताओ, एक नॉन करंट लायबिलिटी है डिबेंचर्स, किस हेड में आता है? Very good, long term borrowings, long term borrowings, ये आ गया डिबेंचर्स। तीसरा करंट लायबिलिटी, शॉर्ट फॉर्म याद है किसी को करंट में? STOS। तो पहले ट्रेड पेएबल्स, नॉन करंट का LDOL, trade payable 745, other current liabilities बोलिए कितना? 195, 745, 195। बाद में कीजिएगा टोटल, बीच में अपना स्पीड कम मत किया कीजिए। एसेट्स, एसेट्स में सबसे पहले नॉन करंट एसेट्स, इसमें क्या आता है? Property, plant and equipment, tangible, दो ठो दिया हुआ है, बोलो। मशीनरी, फर्नीचर, फर्नीचर नीचे दिया हुआ है, हाँ 1800 और 226। इन्वेस्टमेंट्स के बारे में बोलो, सेल हो गया, done. Current assets, short form याद है किसी को? CIT CSO, very good. C for current investment नहीं है, I for inventory 600, T for trade receivable 260, C for, अबे ये वाला बताना, हाँ, कैश एंड कैश इक्विवेलेंट। हम एक बार क्लास में बोल दिए थे C for, बच्चा नोपानी से पढ़ा हुआ था, चला गया बेचारा, बह गया। हाँ बह जाता है कभी कभी। C for cash and cash equivalent, बचपन से तो अलग ही सी सीखे ना तुम लोग, हमको तो आता ही नहीं है।
हाँ देखिए कैश एट बैंक में मैंने क्या किया, ट्राई कीजिए समझने का। 740 था, इन्वेस्टमेंट सेल करके 75 आया और 450 पेमेंट किया, तो बताइए कितना बचा? 465 शायद, 365। टोटल कर लीजिए, मिल गया, मैच हो गया टोटल 32। बैलेंस शीट बनाना कोई बड़ा बात नहीं है, पुरानी बैलेंस शीट को देख के सिर्फ फिगर्स चेंज करने हैं आपको। हो गया। Last question for the day 16। आपका होमवर्क रहेगा 18 एंड 19, पहले ही लिख दे रहा हूं, 18 19। और होमवर्क करके आना पड़ता है नए बच्चों, होमवर्क करके आना पड़ता है। यहां सर सामने खड़े हैं, हाँ होमवर्क करके आइएगा। हाँ 16 के बाद क्लास कंप्लीट, Buyback का 15 नहीं है, अरे 15 नहीं, होमवर्क 18 19 बोले। हाँ 15 भी कर लेना, करने का बहुत मन है ना तुमको, आओ 60, अरे 16 करते हैं दैट यार, 16 करते हैं हम बोल रहे हैं। चलो हाँ आओ से याद आया, आओ राजा गाना बहुत अच्छा था। हाँ <laughs> चलिए, यश आजकल बदमाश हो गया, पहले कितना शांत लड़का था फाउंडेशन में, क्या सब यश नॉलेज नहीं, सीधा लड़का है, हमको ऐसा लगता था।
Following is the balance sheet of Messrs Competent Limited as on 31 March 13। Balance sheet फटाफट पढ़ो, बैलेंस शीट पढ़ना चाहिए हमेशा। नंबर ऑफ शेयर्स बताओ, नंबर ऑफ शेयर्स 1,25,000। आगे रेवेन्यू रिजर्व, रेवेन्यू रिजर्व किसका दूसरा नाम? जनरल रिजर्व का दूसरा नाम, फ्री रिजर्व है ये। सिक्योरिटीज प्रीमियम बाईबैक के लिए free, profit and loss free, debentures current maturities of long term borrowings, ठीक है। इसके बारे में कुछ सिखाया था, याद आ रहा है? अदर करंट लायबिलिटी, बहुत बढ़िया बोला, सिखाया था, याद है? डिबेंचर मैंने इश्यू किया है 10 साल के लिए, उसका कुछ पोर्शन नेक्स्ट ईयर मैच्योर करेगा, नेक्स्ट ईयर पेमेंट करेंगे, तो भला ही वो लॉन्ग टर्म बोरोइंग हो, बट क्योंकि कुछ पोर्शन एक साल के अंदर पे करना है, उसको हमको करंट लायबिलिटी में सेग्रीगेट करना होगा। करंट लायबिलिटी में शॉर्ट टर्म बोरोइंग्स के अंदर नहीं, अदर करंट लायबिलिटीज में सेग्रीगेट करना पड़ता है। Good. Fixed asset, current asset. आगे, the company wants to buy back 25,000 equity share of rupees 10 each at rupees 20 per share. कुछ बोलिए, 10 premium. Buyback is duly authorized by articles and necessary resolution passed. The payment for buyback will be made by the company out of sufficient bank balance available as a part of current asset. जो हमको फंड्स चाहिए ना, फंड्स, उसके लिए नया शेयर वगैरह कुछ इश्यू नहीं करेंगे, हमारे पास बहुत बैंक बैलेंस पड़ा है, उसको यूज कर लेंगे। सुन, अगर बैंक बैलेंस यूज कर रहे हैं, एग्जिस्टिंग एसेट यूज कर रहे हैं, तो क्या बनाना होगा? सीआरआर बनाना पड़ेगा, ठीक है। आगे, कमेंट विथ your calculation. एक बार कमेंट की बात नहीं कर रहा हूं। Pass necessary journal entries towards buyback and prepare the balance sheet after buyback. Comment वाला एक बार नहीं करेंगे, कल सीखेंगे। अभी सिर्फ आपको जर्नल एंट्री करना है और बैलेंस शीट बनाना है। सुनो, जर्नल एंट्री कॉपी में होगा, बैलेंस शीट का फिगर्स आपको यहीं लिखना है कि क्या होगा और टोटल करके दिखाना है कि वो हो रहा है कि नहीं कंप्लीट। चलिए क्वेश्चन 16, फालतू का एनर्जी वेस्ट नहीं करेंगे। होमवर्क में भी एक होमवर्क पूरा बनेगा बैलेंस शीट के साथ, दूसरा होमवर्क का बैलेंस शीट क्वेश्चन में ही बना लेना, बार बार डबल चीज रिपीट मत करना। Question 16, Messrs Competent Limited, journal, buyback करने जा रहे हैं तो इक्विटी शेयर कैपिटल कम हो जाएगा, equity share capital account debit, कितना शेयर? 25,000, कितने रुपए वाला? 10 वाला। कैपिटल हमेशा फेस वैल्यू, कैपिटल बुक्स में हमेशा फेस वैल्यू पे दिखता है। कुछ प्रीमियम दे रहे हैं क्या? 10 रुपया प्रीमियम दे रहे हैं, 10 रुपया।
तो बताओ टोटल पेमेंट कितना करना है? 5 लाख। ये मेरे को इक्विटी शेयर होल्डर को देना है 5 लाख। क्या हम लोगों को पैसा इकट्ठा करने का अलग से जरूरत है कि हमारे पास है पैसा? है पैसा, तो चलिए पेमेंट करें। Equity share holder account debit to bank, equity share holder account debit to bank, 5 lakh का पेमेंट कर दिया। Equity share holder account debit to bank. Loss premium वाला राइट ऑफ करना है। क्या हमारे पास सिक्योरिटीज प्रीमियम है? कोइंसिडेंटली उतना ही है, यूज कर लो। Securities premium account debit to premium on buyback 2.5 lakh. Last बताइए क्या करना पड़ेगा? सीआरआर। सुनो, कितने का कैपिटल खत्म हो रहा है? कितने का कैपिटल? कैपिटल 2.5 लाख का खत्म हो रहा है। लॉस तो अलग से राइट ऑफ कर ही दिया, कैपिटल 2.5 लाख का खत्म हो रहा है। क्या हमने कोई नया शेयर इश्यू किया? नहीं, तो पूरा 2.5 लाख का सीआरआर बनेगा। कहां से बनाओगे? Revenue reserves. Revenue reserves account debit to CRR 2,50,000। जितना कैपिटल गया उतना सीआरआर बनाना पड़ेगा आपको, क्योंकि कोई नया शेयर आपने इश्यू नहीं किया। मान लो 1 लाख का शेयर नया इश्यू कर दिए होते तो 1.5 लाख का सीआरआर बनाते। Very good. Redemption में तो हम लोग 5-6 केस पढ़े थे, 3 केस था, फिर 3 में ABC था, 5-6 केस पढ़े थे। तो अगर वो 5 केसेस पढ़ा हुआ है तो यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं आना चाहिए। यहाँ पे ऑलमोस्ट हमेशा सीआरआर बनाना ही पड़ेगा। Revenue reserve to CRR. Balance sheet बनाइए फटाफट। बुक में ही बना सकते हैं, आपको अलग से बनानी नहीं है कॉपी में, बुक में ही बना लीजिए। फिगर्स मैंने आपको एक फॉर्मेट सिखा दिया है, अब बुक में बना लीजिए, टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। 5 लाख
5 लाख लेस करना।
71.5। देखो आया क्या 71.5? कुछ कम बेसी आ रहा है क्या वैल्यू?
11 के लिए।
2.5 लाख का टोटल कर लेता हूं।
7.4 आ रहा है।
10 लाख का डिफरेंस आ रहा है। ओरिजिनल बैलेंस शीट में डिफरेंस था, मैंने वो ठीक कर दिया। इसको 26 कर दो, अपने आप मैच हो जाएगा। ये ओरिजिनल बैलेंस शीट में ही डिफरेंस है, आप अगर ये मिलाओगे ना तो 10 लाख कम है, उसको ठीक कर लो, अपने आप हो जाएगा। और कुछ को चेंज मत करो क्योंकि ये सारा काम में आएगा, तो इसको चेंज कर लो, ये बेकार है, अपने काम का नहीं है अभी, कल आएगा काम में। 26.5 टोटल हो गया 71.5। ये बैलेंस शीट गलत था इसीलिए चेंज करवाया। होमवर्क है क्वेश्चन 18, 19 डन। Buyback के लिए सिर्फ इतना ही।